नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खा पी के मज़े ले रहे होंगे। तो आइए आज की इस video में हम लोग देख लेते हैं कक्षा ग्यारहवीं के बायोलॉजी का अध्याय एक, ठीक है। कक्षा ग्यारहवीं का बायोलॉजी जो है आप लोग का बायोलॉजी का पहला अध्याय आज हम लोग शुरुआत करने वाले हैं। इससे पहले इंट्रोडक्शन video अगर आप लोग नहीं देखे हैं बायोलॉजी के बारे में तो ज़रूर आप लोग जाके देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में जो है video मिल जाएगा, तो भैया जाके देख लीजिएगा। ओके, अब बहुत सारे बच्चे जो है इस अध्याय का नाम सुना होगा ना, जीव जगत। सर ये क्या पढ़ना पड़ रहा है सर, इससे तो अच्छा टेंथ में था, सिलेबस समझ में आ जाता था। यहाँ पे आपको अगर लग रहा है कि ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा तो आप भूल जाइए, ठीक है, क्योंकि हम हैं तो दम है। इतना समझिए कि हम हर चीज़ को इस तरह से एक्सप्लेन करके समझाएंगे, लगेगा कि बायोलॉजी नहीं, हम हिंदी पढ़ रहे हैं, हलवा पूरी खा रहे हैं, ठीक है। एकदम ज़बरदस्त तरीका से पूरा अध्याय को रापचिक स्टाइल में समझा देंगे। ओके, तो जीव का मतलब तो आप लोग जान ही रहे होंगे, सबको पता होगा, दुनिया में बहुत सारे जीव है, प्राणी है, है कि नहीं। उसी के दुनिया को, उसी के दुनिया को हम लोग क्या पढ़ेंगे, जीव जगत। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं उसके दुनिया, ठीक है, जीवों के दुनिया पढ़ने वाले हैं, मतलब जीव जगत, लिविंग वर्ल्ड, ठीक है। एकदम जबरदस्त तरीका से पूरा अध्याय को एक ही video में पूरा अध्याय को हम समेट के लाए हैं और पूरा समेट के आपको ऐसे करके माथे में दे देंगे, पट से घुस जाएगा। तो तैयार हैं आप लोग? तैयार हो जाइए, पूरा video शुरू से लेके अंत तक वॉच कर लीजिएगा, पूरा का पूरा फंडा आपके समझ में आ जाएगा, ठीक है। One shot video है। ओके, आ जाओ भाई, कहा छिपकली जी, देख रहे हैं ना, <laughs> इसी लोग के दुनिया के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलो भाई video को हम शुरुआत करते हैं। आप किस डिस्ट्रिक्ट से इस video को देख रहे हो तो जल्दी जल्दी से फटाफट से कमेंट बॉक्स में अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर लिखें, ठीक है। हो सकता है कोई बच्चे मेरे डिस्ट्रिक्ट से मिल जाए, है कि नहीं जी। आ जाओ, हम लोग सबसे पहले ये समझेंगे कि जीव विज्ञान कहते हैं किसको। हालांकि इंट्रोडक्शन वाली video में मैंने ये चीजें बता रखी है, अगर नहीं देखे हैं जरूर देख लीजिए, और नहीं देखें तो यहीं पे देख लीजिए ना, क्या जरूरत है उनको देखना, उसमें थोड़ा डिटेल से हम पढ़ाएं। ओके, आ जाओ। जीव विज्ञान जिसको इंग्लिश में आप लोग क्या बोलते हैं, बायोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इतना तो पता होगा कि सर जीव विज्ञान को तो बायोलॉजी ही बोलते हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर जीवों का अध्ययन किया जाता है, जिसके अंदर जीवों का अध्ययन किया जाता है। जीव विज्ञान किसको कहते हैं या बायोलॉजी किसको कहते हैं? विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीवों का अध्ययन करते हैं उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, जीव विज्ञान कहते हैं, बायोलॉजी कहते हैं। ओके, अब मेरे भाई यहां पे देख लो, बायोलॉजी जो है, बायोलॉजी दो शब्द से बना हुआ है, एक बायोस और एक लोगोस। इसके बारे में मैंने चर्चा कर रखा था इंट्रोडक्शन video में, ठीक है। तो वायो का मतलब होता है जीवित जीव और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, मतलब सब जिस इसके नाम से बायोलॉजी, बायोस, बायोस और लोगोस। तो बायोस का मतलब होता है जीव, क्या होता है? जीव, और लोगोस का मतलब होता है स्टडी, ठीक है। <clears throat> उसी को क्या कहते हैं? बायोलॉजी कहते हैं। अब भाई जीव विज्ञान की दो शाखाएं होती है, जीव विज्ञान की जो है दो शाखाएं होती है। अब कौन कौन सर जी आइए यहाँ पे हम आपको समझाते हैं कौन कौन। एक वनस्पति विज्ञान, एक जंतु विज्ञान, ठीक है। अगर पूछे बायोलॉजी जो है कितने प्रकार के होते हैं, तो मुख्यतः याद रखना आप लोग को दो प्रकार के, एक कौन सा? वनस्पति विज्ञान, एक जंतु विज्ञान। तो वनस्पति विज्ञान बोले तो याद रखिएगा क्या? बोटनी। क्या याद रखिएगा? बोटनी। और दूसरा जूलॉजी। <clears throat> अब देखो इसके नाम में ये है बोटनी, ठीक है, बोटनी और जूलॉजी। इसके नाम में के हिंदी में क्या होता है? वनस्पति विज्ञान। वनस्पति विज्ञान तो मतलब पेड़ पौधे के बारे में अध्ययन किया जाए उसी को हम लोग क्या कहते हैं? बोटनी कहते हैं। किस क्या कहेंगे? फिर से समझ लो, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पेड़ पौधे का अध्ययन किया जाता है उसे ही हम लोग बोटनी कहते हैं, मतलब वनस्पति विज्ञान कहते हैं। अगर पूछे कि वनस्पति विज्ञान के पिता कौन है तो याद रखना थियोफ्रेस्टस, ठीक है, थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का पिता कहा जाता है या जनक कहा जाता है। अब देखो जंतु विज्ञान, जंतु विज्ञान उसमें मैंने आप लोग को पढ़ाया था कि बायोलॉजी, बायोलॉजी के पिता किसको कहा जाता है, तो अरस्तु को। किसको? अरस्तु को। उसमें मैंने पढ़ा रखा था इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में, ठीक है। तो जूलॉजी, जूलॉजी, जू मतलब क्या होता है? चिड़ियाघर होता है जी, चिड़ियाघर में जानवर वगैरह देखते हैं ना, है कि नहीं। जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर हम जंतुओं का अध्ययन करते हैं उसे जंतु विज्ञान कहते हैं, या जंतु विज्ञान के जनक कौन है? अरस्तु हैं। सिंपल था, आसान था ये सारी चीजें, है कि नहीं। ये सब चीज समझ गए। तो अब एक और चीज समझ लीजिए, जीव किसको कहते हैं। जीव एक या एक से अधिक कोशिका का बना वह संगठन है जिसमें बाहरी और आंतरिक वृद्धि होती है, विकास होता है और वो अपने जैसे प्रतिरूप बनाने की क्षमता, क्षमता होती है, वह जीव कहलाता है। अब ये चीज समझ में आया? जीव, जो जीव जैसे मान लीजिए बकरी, बकरी जो है, बकरी के अंदर भी कोशिका होता है, है कि नहीं? बकरी के अंदर भी कोशिका होता है और वो आन-, बाहरी और आंतरिक उसकी वृद्धि भी होती है, विकास भी होता है उसमें, अपने जैसे प्रतिरूप को, जैसे पेड़े पौधा ले लेते हैं तो उसमें वो अपने जैसे संतति को पैदा कर सकता है। सीधी सी बात समझिए, ठीक है। अब यहाँ पे किन्हीं बच्चों को समझ में नहीं आया, आया होगा तो यहाँ से भागना नहीं, ये तो ट्रेलर था, इसके बाद तो फिल्म रिलीज ही होगा, है कि नहीं। ये सब जो था इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में मैंने जबरदस्त तरीके से समझा रखा है, ठीक। तो अब आइए शुरू करते हैं। मेरे भाई, दुनिया में, दुनिया में चीजों को पहचानने के लिए, दुनिया में चीजों को पहचानने, पहचानने के लिए दो भाग में बांट दिया। चीजों को क्या किया, दो भाग में बांट दिया। एक तो हो गया आपका पहला सजीव, सजीव, और दूसरा हो गया आपका, दूसरा हो गया आपका निर्जीव। क्या हो गया, निर्जीव। अब सजीव किसको कहते हैं, निर्जीव किसको कहते हैं, ये सभी बच्चा कहेंगे आराम से सर, ये सब तो हम पढ़े हैं टेंथ में। जिसमें जीव होता है उसे सजीव कहते हैं, जिसमें जीव नहीं होता है उसे निर्जीव कहते हैं। मेरे भाई ऐसे नहीं, आप अब आप टेंथ पास कर गए हैं, अब थोड़ा स्टैंडर्ड क्लास में आ गए हैं, अब एलेवेंथ वालों के तरह पढ़ना है, ठीक है। सजीव किसको कहते हैं, निर्जीव किसको कहते हैं, ये तो आपने टेंथ में बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। जिसमें जान होता है उसे सजीव कहते हैं, जिसमें जान नहीं होता है उसे निर्जीव कहते हैं। इसमें जान है नहीं है सर, ये निर्जीव है, है कि नहीं है जी। तो यही सभी चीजों के बारे में हम अच्छी तरह से समझेंगे पहले, उसके बाद आगे की कहानी सुनेंगे। ओके, आ जाइए। <clears throat> सजीव और निर्जीव दोनों के बारे में हम लोग समझ लेते हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले समस्त चीजों को हम अध्ययन की सुविधा के लिए दो भाग में बांटते हैं। पहला हो गया आपका सजीव और दूसरा हो गया निर्जीव। अगर सजीव की बात करते हैं तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले वे समस्त जीव जिसमें जीवन पाया जाता है, जिसमें जीवन उपयोगी सभी महत्वपूर्ण क्रियाएं जैसे पोषण हो, प्रजनन हो, प्रजनन की वृद्धि आदि क्रियाएं होती है, सजीव कहलाता है। हालांकि ये चीज समझ में आ गया आप लोग को कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले, पृथ्वी पर पाए जाने वाले वे समस्त जीव, पृथ्वी पे जितने भी जीव पाया जाता है, जितने भी जीव पाया जाता है उसके जिसमें जान हो रहा है, एक, एक चीज तो कॉमन है, जिसमें जान है, जिसमें जान है, ठीक है। और जो पोषण करता हो, जो पोषण करता हो, प्रजनन वृद्धि करता हो, प्रजनन होता होगा जिसमें जनन या प्रजनन, समझ में आ रहा है ना। लेकिन इससे भी हाई लेवल का चीज आप लोग को समझाऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। जैसे कि इनमें से सभी प्रकार के पेड़ पौधा हो गया, जीव जंतु हो गया, पशु पक्षी हो गया, सूक्ष्म जीव और मनुष्य भी शामिल है, मनुष्य भी शामिल है। अब एक बात बताओ मेरे भाई, प्रजनन, या जनन, रिप्रोडक्शन, ठीक है। जितने भी सजीव है दुनिया का, जितने भी सजीव है वो रिप्रोडक्शन करता होगा कि नहीं करता होगा, जनन करता होगा कि नहीं करता होगा। अरे अरे भाई इतना समझो कि एक इंसान है, इंसान का अगर हम लोग लेते हैं तो ऐसा कोई इंसान है आपके मन में, कोई ऐसा इंसान है जो जनन नहीं करता होगा? है जी, है, बताएंगे भी, ठीक है, उसके बारे में हम लोग अच्छी तरह से चर्चा करेंगे। ऐसा कौन सा मनुष्य है जो जनन नहीं करता, उसके अंदर जनन की क्षमता नहीं रहती, मनुष्य जाति का ही है। अब फंस जाइएगा यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए ना और भी अच्छी तरह से समझते हैं। देखो अब यहाँ पे जो है सजीव के लक्षण, सजीव के जो लक्षण है दो है। एक सामान्य लक्षण जो सभी सजीव में समानता पाया जाता है वो सामान्य लक्षण हो गया। एक विशिष्ट लक्षण जो विशेष प्रकार के कुछ कुछ सजीवों में पाए जाते हैं वो विशेष विशिष्ट लक्षण हुआ। सीधी सीधी ये देखो बायोलॉजी पढ़ा रहा हूं, एकदम अपने भाषा में पढ़ा रहा हूं आप लोग को, ताकि किताबी भाषा से आप दूर रहें। किताबी भाषा जैसे आया भूलना शुरू कर दीजिएगा, है कि नहीं। मैंने जो आप लोग को यहां से चीजों को पढ़ाया कि पृथ्वी पे जितने भी चीज है, पृथ्वी पे जितने भी चीज पाए जाते हैं, पृथ्वी पर जितने भी चीज पाए जाते हैं उसके अध्ययन करने के लिए हम क्या किए हैं, दो भाग में बांट लिए हैं। एक तो सजीव और दूसरा क्या, निर्जीव, ठीक है। तो सजीव में क्या होता है, सजीव में क्या होता है जी, सजीव में क्या होता है, जीवन होता है, वो अपनी कार्य खुद कर सकता है। सजीव जो है अपनी कार्य खुद कर सकता है, पोषण कर सकता है, वृद्धि कर सकता है, मोशन, मोशन मतलब समझते हैं ना, आगे समझिएगा, ठीक है। मोशन कर सकता है तो वो क्या कहलाता है, सजीव कहलाता है। इनमें से सभी प्रकार के पेड़ पौधे हो गए, जीव जंतु हो गया, पशु पक्षी हो गया, सूक्ष्म जीव तथा मनुष्य भी क्या है, सजीव है, ठीक है। और यहां पे जो मैंने लिखा सजीव के लक्षण दो प्रकार के होते हैं। पहला आपको याद रखना है सामान्य लक्षण और दूसरा याद रखना आप लोग को विशिष्ट लक्षण। तो सामान्य लक्षण जो होते हैं लगभग सभी सजीव में पाए जाते हैं, लगभग सभी प्रकार के सजीव में पाए जाते हैं। जैसे कि वृद्धि करना, मनुष्य वृद्धि करता है ना जी, हम पहले इतने के थे अब इतना बड़ा हो गया। गति करता है ना जी, मोशन, गति करता है कि नहीं जी, मोशन करता है कि नहीं, मतलब यहां से यहां तक हम लोग चल रहे हैं ना, हम लोग चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। अब कहिएगा सर पेड़ पौधा भी तो सजीव है, वो काहे ना चलता है। रुकिए आगे बताएंगे, टेंशन मत लीजिए। प्रजनन करते हैं कि नहीं जी, प्रजनन करते हैं ना, नहीं करते हैं जी। हम हम लोग प्रजनन करते हैं, अपने जैसे संतान की उत्पत्ति करते हैं कि नहीं करते हैं जी, बिल्कुल करते हैं। भोजन करते हैं कि नहीं जी, बिल्कुल भोजन करते हैं। अगर पूछे विशिष्ट लक्षण तो याद रखना सजीव के कुछ सजीव के कुछ विशेष चीज, विशेष लक्षण जिसको कहा जाए, कुछ कुछ सजीवों में विशेष लक्षण पाया जाता है, उसे ही विशिष्ट लक्षण कहते हैं, ठीक है। अब यहां पे आया उपापचय, ठीक है, उपापचय पर्यावरण के प्रति संवेदनशील चेतना, ठीक है, कोशिकीय संगठन, जीव द्रव्य। अब इनमें से तो आप लोग को एक दो जो है तीन, इनमें से कोई समझ में नहीं आया होगा, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं, किन्हीं बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन समझ में आएगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को सामान्य लक्षण मतलब सजीव के जो है सामान्य लक्षण मतलब जनरल लक्षण जो है उनका जनरल कैरेक्टर जो है वो पहले पढ़ा देते हैं, है कि नहीं, तब हम लोग विशिष्ट लक्षण में घुसेंगे। ओके, आइए। सजीव के जो प्रमुख लक्षण होते हैं, फूड मतलब भोजन, सभी सजीव को कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। भैया हम अगर खाना और पानी नहीं पिएंगे तो हम ऐसे ऐसे करेंगे, तीन दिन आप उपवास कर लीजिए, फास्टिंग कर लीजिए, लड़की सब ज़्यादा करती है, है कि नहीं। देखिएगा तीन दिन <laughs> नहीं होगा मेरे से कोई काम, हम फास्टिंग में दस कदम चलना वो नहीं होता हो लोग से, कोई भी इंसान से। दस दिन भूखल रह जाइए आप, ऐसे ऐसे नहीं कर पाइएगा, मौकिएगा। तो हम लोग को क्या भोजन जरूरी है, है कि नहीं। तो सभी सजीव को कार्य करने के लिए भोज ऊर्जा की ऊर्जा की जरूरत पड़ता है, जो कि भोजन से प्राप्त होती है। भोजन सजीव में सजीवों में पाए जाने वाले एक विशेष गुण होता है। पौधा अपना भोजन स्वयं, पौधा जो है पेड़ पौधा अपना भोजन स्वयं बनाता है। अब उनको चावल दाल लाना नहीं पड़ता है, हम लोग को न चावल लाने के लिए जाना पड़ता है, सब्जी लाने के लिए जाना पड़ता है, लेकिन पेड़ पौधा का जो जड़ होता है ना, जड़ से ही सारा चीज वो ले लेता है। और दूसरी बात, प्रकाश संश्लेषण द्वारा वो अपना खाना बनाता है। याद रहे, पूछे पेड़ पौधा खाना कैसे बनाता है, तो बोल देना है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा पेड़ पौधा जो है अपना भोजन तैयार करते हैं। जबकि अन्य जीव भोजन के लिए पौधा या दूसरे जंतुओं पर निर्भर रहते हैं। हम लोग जो हैं, हम लोग जो हैं मनुष्य, पर्सनल हम मनुष्य को ले लेते हैं अभी, ठीक है। जानवर भी तो पेड़ पौधा पर आश्रित रहता है, लेकिन मनुष्य ले लीजिए, सेब संतरा हर चीज कहाँ से आता है? पेड़ पौधा से आता है। अनाज कहाँ से आता है जो हम लोग खाते हैं? पेड़ पौधा से ही आता है। और कुछ कुछ हम लोग जो है मटन चिकन जो खाते हैं, जंतु पे भी आश्रित रहते हैं, है कि नहीं जी। लेकिन पेड़ पौधा सिर्फ सूर्य की प्रकाश पे आश्रित रहता है, हम लोग दूसरे पे आश्रित रहते हैं, लेकिन वो खुद से सारा चीज कर लेता है। अब देखो शोषण, शोषण समझ में आ रहा है? ये अगर नकवा बंद कर दिया जाए, जय श्री राम <laughs> हो जाएगा, है कि नहीं जी? हाँ कहेंगे जी सर। सभी सजीवों को जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, जो हमें वायुमंडल से प्राप्त होती है। ऑक्सीजन को ग्रहण करना तथा CO2 carbon dioxide को छोड़ने की प्रक्रिया शोषण कहलाता है। अब ये वो बात बताइए, पेड़ पौधा जो है, क्या ग्रहण करती है? तो पेड़ पौधा जो है, याद रखिएगा, इसमें बहुत अच्छे अच्छे शिक्षक भी फंस जाते हैं और बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट भी फंस जाते हैं। आप ट्राई कर लेना ये क्वेश्चन को। कहेंगे, सर, क्या क्वेश्चन है? क्या क्वेश्चन है? तो पेड़ पौधा, क्वेश्चन पूछने का तरीका समझिए। पेड़ पौधा हम लिख ही देते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन है कि पेड़ पौधा पेड़ पौधा पेड़ पौधा शोषण के दौरान, शोषण के दौरान कौन सी कौन सी गैस लेती है? देखिएगा, बहुत शिक्षक भी इस चीज को गलत बताते हैं। याद रखिएगा, पेड़ पौधा जो है शोषण, शोषण के दौरान कौन सा गैस लेता है? ऑक्सीजन, O2 दे देते हैं जी, ठीक है। लेकिन खाना बनाने और चीजों के लिए वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करती है और ऑक्सीजन को छोड़ती है, ठीक है। लेकिन सवाल है कि ऑक्सीजन को कोई को बच्चा बोलता है पेड़ पौधा कौन सा गैस लेता है, चलो वहां पे नॉर्मली बोल देता है, लेता है, ज्यादातर वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करती है भोजन बनाने के लिए, है कि नहीं। लेकिन ये ऑक्सीजन शोषण के दौरान पेड़ पौधा भी क्या लेती है? ऑक्सीजन लेती है। और एक नॉर्मल सी और बात बता दूं, जितने भी दुनिया में जितने भी सजीव हैं वो सभी जो है ऑक्सीजन को ही ग्रहण करती है। क्लियर हो गया? शोषण समझ में आ गया, भोजन समझ में आ गया, शोषण समझ में आ गया। आगे वृद्धि समझ लेते हैं, ग्रोथ। सभी सजीव में वृद्धि होती है, उम्र बढ़ने के साथ साथ उनका शारीरिक और मानसिक विकास होता है, जबकि निर्जीव में ऐसा कुछ नहीं होता है, वो हमेशा के लिए एक ही जैसा होता है। अब बताइए भैया, यहाँ पे एक बात बताते हैं, ये बोतल पाँच साल से रहेगा तो ये बोतल का हाइट बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा। यहाँ पे रख देंगे, यहाँ पे जमा देंगे तो यहीं पे रहेगा, इधर उधर नहीं भागेगा। ये मान लीजिए डिजिटल बोर्डे जो है दो साल से लगा हुआ है, दो साल से लगा हुआ, अपने मर्जी से नहीं कहता सर हम जाएंगे घूमने, हम जाएंगे सर मेला देखने, नहीं कहता है, नहीं कहता है, ठीक है। तो ये निर्जीव है, क्यों कहेगा? अब यहाँ पे बात रहा ग्रोथ का मतलब, जब आपकी उम्र इतन, इतनी इतनी नहीं बोलना है, आपकी उम्र मान लिया जाए भाई कि पाँच साल के होंगे तो हर चीज पे आप मम्मी पापा से जिद करते होंगे। दस साल के होंगे तब फिर भी थोड़ा समझदारी आया होगा, ये मेरा घर है, हम इस घर से सामान चुरा के दूसरे घर वाला को नहीं देंगे। अब बच्चा में ज़्यादातर इक्वालिटी होता है, अपने घर से सामान लेके दूसरे घर में भर देता है। देखिएगा बहुत सारे बच्चे में ये गुण होता है। लेकिन जैसे बच्चे विकसित होते जाते हैं, उसके शारीरिक विकास होते जाता है, मानसिक विकास होते जाता है, फिर होशियार हो जाता है। फिर तो होशियार होने के बाद शादी विवाह हो जाता है। मूविंग, मोस, मूव मतलब चलन, चलन।
पेड़ पौधा को छोड़ सभी सजीव में चलन की प्रक्रिया पाई जाती है। सजीव में चलन का मुख्य कारण भोजन की खोज होती है और पेड़ पौधा अपना भोजन क्या कर लेते हैं, स्वयं बना लेते हैं। एगो बात बताइए भैया, हम एक इंसान होके हमको अगर गद्दी पे बैठले बैठले भोजन मिल जाए, एक और चीज है इससे, अगर भोजन की जरूरत इंसान को नहीं होता तो आज ये दुनिया इतनी विकसित भी नहीं होता, है कि नहीं। और हर कोई जो कोई काम करता है ना, सबसे पहला प्राथमिकता उनका ये नहीं रहता कि बंगला खरीदना है, गाड़ी खरीदना है, ये प्राथमिकता नहीं होती उनकी। उनकी प्राथमिकता होती है खाना। अगर आज हम नहीं कमाएंगे तो कल हम खाना नहीं खा पाएंगे। तो खाना खाने के लिए हम लोग इधर उधर होते हैं, लेकिन पेड़ पौधा तो एक ही जगह से अपना खाना वाना सब चीज ले लेता है, तो उनको कौन सा जरूरी है हटिया जाने का, बाजार जाने का, है जरूरी जी नहीं ना। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। प्रजनन, प्रजनन सजीव में भी प्रजनन होता है, सजीव में प्रजनन होते हैं, लेकिन कुछ कुछ सजीव ऐसे हैं जो प्रजनन नहीं करता है। अब बच्चे के मन में सवाल आया होगा कि सर प्रजनन अगर सजीव, जो सजीव प्रजनन नहीं करता होगा तो उसकी जाति कहां से आती होगी? अरे भैया, लड़का अगर प-, लड़का लड़की प्रजनन करना छोड़ दे तो फिर ये दुनिया में इतना जनसंख्या होता नहीं होगा। अगर बकरा बकरी प्रजनन करना छोड़ दे तो बकरी की संख्या बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, है कि नहीं जी? तो ये चीजें होती है। तो एक, लेकिन सजीव में भी इंसान में भी है, बताएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। तो रिप्रोडक्शन, प्रजनन, सभी सजीव में प्रजनन की गुण पाया जाता है। उनमें अपने समान नए जीव उत्पन्न करने की क्षमता पाई जाती है, जिससे वे अपने ही जैसा और जीव पैदा करते हैं। I hope ये क्लियर हो गया होगा। आइए संवेदनशीलता समझते हैं, जिसको कहते हैं फील। क्या फील होता है ना? हम रो रहे हैं, आपको फील नहीं हो रहा है। हाँ, ये फील क्या होता है भाई? जैसे कि ठंडी, ठंड लगा, ये जो हमारे रुए हैं ना स्किन के, ये खड़ा हो जाते हैं। देखो, ये फील करने के लिए हमारे पास कुछ कुछ चीजें हैं, कुछ कुछ अंग है। जैसे संवेदनशील अंग जो है हमारे पास, आंख है फील करने के लिए, है कि नहीं? नाक है, कान है, आंख से हम लोग देख पाते हैं, नाक से हम लोग सूंघ पाते हैं, सूंघ के बताते हैं मिर्चाई वाला है। कान से हम लोग सुन लेते हैं ये म्यूजिक बज रहा है, है कि नहीं जी, ये गाना बज रहा है। जीभ से हम लोग टेस्ट पता कर लेते हैं, है कि नहीं, टेस्ट पता कर लेते हैं। और त्वचा से हम लोग को ये पता चल जाता है ठंडी है कि गर्मी है, ये सब चीजें हमें पता चल जाता है। तो पेड़ पौधे में भी संवेदनशीलता होती है, ठीक है। आइए समझते हैं, सभी सजीव में संवेदनशीलता का गुण पाया जाता है। वे अपने आसपास मौसम में होने वाले परिवर्तनों को महसूस कर लेता है। मनुष्य में पांच संवेदी संवेदी अंग पाए जाते हैं, जबकि पेड़ में कोई विशेष संवेदी अंग नहीं पाए जाते हैं, लेकिन वे सर्दी, गर्मी तथा सूर्य के प्रकाश को महसूस करते हैं। जैसे कि आप देख लीजिए, ऐसे तो आप लोग को एग्जाम्पल कैसे पता चलेगा, तो सूरजमुखी वाला फूल देखे हैं, जिधर सूरज उगता है ना उधरे घूमल रहेगा, तो वो सूर्य की रोशनी को संवेद कर रहा है, मतलब फील करता है, तभी तो उधर घूम जाता है, है कि नहीं जी। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। आ छुई मुई के पत्ता छुएगा, छुई मुई का जो पत्ता होता है, जैसे छुएगा शर्मा के एकदम नई की दुल्हन जैसे सिमट जाएगी, है कि नहीं। तो ये देखिए पौधे में भी जो है संवेद संवेदनशीलता होती है, मतलब फील उनको भी होता है। अब ऐसा नहीं कि हम लोग के पास ये आंख रहेगा तभी हम देखेंगे, पेड़ पौधा में आंख उख नहीं है, पेड़ पौधा में आंख नहीं है, कान नहीं है, जीभ नहीं है, उनके पास त्वचा है, त्वचा है, एक चीज है त्वचा है, ठीक है, स्किन है, पेड़ पौधा का स्किन होता है, बाकी ये चीजें तो नहीं है उनके पास। तब फिर भी उनके अंदर भी अंग नहीं है, लेकिन उनके अंदर भी फील होता है, ठीक है। तो आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं, उत्सर्जन। अब भैया हम लोग कुछ खा लेते हैं, पानी ये पी लेते हैं, हमारे शरीर में अगर स्टोर रहा तो पानी इतना दिन से पी रहे हैं, स्टोर रहा तो क्या हो जाएगा, तमुक तन्ना फूल जाएगा पेट का, है कि नहीं, ये चीजें होती है। तो उत्सर्जन भी करना जरूरी है जी। <clears throat> अब देखो जीवधारियों में विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप हानिकारक और अनावश्यक पदार्थ बनते हैं, जिसको वे अपने शरीर से निष्कासित करते रहते हैं। यह क्रिया जीवों में निरंतर व जीवन प्रयत्न चलते रहती है। अब गो भाई खा लिए, खाना खा लिए, अगर निकला ही नहीं तो क्या हो जाएगा, चारे दिन में मर जाइएगा। इसलिए सजीव में उत्सर्जन होता है। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने आपको बताया सजीव में प्रजनन की क्षमता होनी चाहिए तब सजीव कहेंगे, लेकिन साथ में हम आपको ये भी बताए थे कुछ कुछ ऐसे सजीव हैं जो प्रजनन नहीं करता है। पहले ले लीजिए मधुमक्खी, ये देख रहे हैं ना, इसमें हनी निकलता है, हनी जिसको शहद बोलते हैं। ये मधुमक्खी, मधुमक्खी जो है तीन प्रकार का होता है। रानी मधुमक्खी, इसको जो है बोला जाता है मादा, मादा मधुमक्खी, इसको मादा मधुमक्खी भी बोला जाता है। नर मधुमक्खी जिसको ड्रोन बोला जाता है, आजकल देखिएगा शादी में जो है ही करके इधर से उधर जाते रहेगा, वो ड्रोने रहता है, पूरा कैमरा वाला ड्रोन रहता है, है कि नहीं जी, जिसको बच्चा देखता है तो कहता है हवाई जहाज आ गया, हवाई जहाज आ गया। वो ड्रोन इसका नाम है, ये ड्रोन नहीं, ऐसे तो ये उड़ता ही है, है कि नहीं। नर और कार्यकर्ता मधुमक्खी जिसको हम सेवक मधुमक्खी बोलते हैं, ये जो है ये कार्यकर्ता मधुमक्खी जो है ये प्रजनन नहीं करता है, ये प्रजनन नहीं करता है, समझ में आ रहा है। तो इसी दोनों के, इसी दोनों से क्या उत्पन्न होता है, ये भी हो जाता है कार्यकर्ता मधुमक्खी उत्पन्न हो जाता है, है कि नहीं। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो एक ये क्या है, खच्चर, ठीक है। ऐसे जो देखिएगा लड़का उका जो है ना इधर उधर करेगा तो कहेगा वो लड़का खच्चर है, ठीक है। लेकिन खच्चर समझ लीजिए किसको कहते हैं। खच्चर जो है प्रजनन नहीं करता है, खच्चर के, खच्चर में प्रजनन की शक्ति नहीं होती है। तो सर ये आते कहाँ से हैं, टपक कैसे जाते, इसकी प्रजाति कैसे बढ़ती है, समझिएगा। ये जो है घोरी है, क्या है, घोरी, घोड़ा नहीं घोरी। और ये जो है गधा है, क्या है, गधा है। और ये जो है नर गधा है। अब यहाँ पे समझिए, ये जो है दौड़ने में इसका कभी सांस नहीं फूलता है घोड़ा का, बहुत देर तक ही दौड़ते रहता है। और ये जो है ये गधा को समझे में ना आता, हम एक इनके ऊपर कितनों लात दीजिए ये चलते रहता है। तो लोग जो है इसको कृत्रिम प्रजनन बोला जाए, लोग ने दिमाग लगाया, नर गधा और घोड़ी के साथ इनका विवाह करवा दिया। विवाह मतलब समझ के ना, दोनों का प्रजनन करवा दिया। अब देखिए यहाँ घोड़ा को प्रजनन करना चाहिए, करवाया किससे, नर गधा से प्रजनन, तो खच्चर पैदा हो गया। कौन खच्चर, ये जो है खच्चर जो है पैदा हो गया। बात समझ में आ गया कैसे खच्चर पैदा हुआ। अब देखिए इंसान में भी होते हैं जो प्रजनन करने की उनके अंदर क्षमता नहीं होता, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन ये याद रखना है कि खच्चर प्रजनन नहीं करता है, खच्चर बच्चे को जन्म नहीं दे सकता है, ठीक है। तो इसके लिए कौन है, गधावा और घोड़ी, है कि नहीं जी। आगे हम लोग बढ़ते हैं, ये देखिए ये है किन्नर। मनुष्य की अगर मैं बात करूं तो मनुष्य में भी है, ठीक है। नर और मादा के अलावा एक ट्रांसजेंडर होता है जिसे किन्नर, हिजरा, छक्का अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है अलग-अलग जगहों पे, ठीक है। लेकिन ये किसके, ये कैसे आया भाई, ये कैसा, कैसे आया, इन पे एक सेपरेट video बना हुआ है, ठीक है। सर्च कर लीजिए हिजरा किन्नर का जन्म कैसे होता है तो आ जाएगा video. हालांकि यहाँ पे देखो, अगर मैं बात करूं, ये पे दिखेगा जी, तो दूसरे पेज ले लेते हैं, वहां पे दिखाते हैं आप लोग को। यहाँ पे भी नहीं जगह, यहाँ पे है, तो यहाँ पे हम आपको पहले समझा देते हैं, ठीक है। मेल और फीमेल, इसमें जो है गुणसूत्रों की जो संख्या होती है कितनी होती है, तेईस जोड़ा।
तेईस जोड़ा गुणसूत्रों की संख्या होती है। इधर जो है फीमेल, इसमें भी तेईस जोड़ा होता है, लेकिन इसमें तेईस जोड़ा बाईस जोड़ा जो होता है, हम बढ़िया से पढ़ा रखें इस पे और अच्छी तरह से अगर आप लोग समझना चाहते हैं जरूर वो video को देख लीजिएगा। बाईस जोड़ा जो होता है ऑटोसोम होता है, ठीक है, ऑटोसोम, और एक जोड़ा जो तेईसवां जोड़ा होता है, जो तेईसवां जोड़ा जो होता है वाई गुणसूत्र होता है, ठीक है। इनके बारे में अगर हम चर्चा करें ज्यादा नहीं, जो पुरुष का जो होता है, मतलब पुरुष का जो गुणसूत्र होता है वो एक्स और वाई होता है, लेकिन स्त्री का जो गुणसूत्र होता है एक्स और एक्स ही होता है। अगर देखो यहाँ पे मैंने बहुत डिटेल से बात किया उस video में, ठीक है। देखो अगर इनका एक्स गुणसूत्र आ गया और इधर से महिला का एक्स गुणसूत्र आ गया, निश्चित रूप से जो यहाँ पे जो बच्चे का जन्म होगा वो क्या होगा, पुत्री का जन्म होगा। लेकिन बाय the way इनका जो अगर वाई गुणसूत्र आ गया और इनका, इनके पास तो एक्स गुणसूत्र ही होता है, तो वाई गुणसूत्र आ गया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेटा का जन्म होगा, ठीक है। अब रहा बात कि सर हिजड़ा किन्नर पे चलिए ना, यहाँ कहाँ आ गए, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो तेईस जोड़ा है, गलती से छियालीस के जगह सैतालीस गुणसूत्र आ जाए, अड़तालीस आ जाए, तो उसी, उसी के वजह से जो है अनबैलेंसिंग के वजह से ही क्या हो जाता है, हिजरा, हिजरा का जन्म होता है, ठीक है, जो कि मन वो प्रजनन नहीं करता है। इनके ऊपर डिटेल से video है तो जरूर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये समझ गए, मनुष्य में भी सजीव है, मनुष्य सजीव होते हुए भी प्रजनन नहीं करता है, वो कौन है, हिजरा, किन्नर, छक्का, जो भी बोलिए, ठीक है। I hope ये क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग ने सजीव के बारे में पढ़ लिया, सजीव के जो जनरल कैरेक्टर थे, सजीव के जो सामान्य लक्षण थे, उनके बारे में पढ़ लिया जी। अब सजीव के स्पेस <coughs> गला की प्रॉब्लम, चलो भाई पानी पी लेते हैं। सजीव के विशिष्ट लक्षण, सजीव के विशिष्ट लक्षण को अब हम लोग पढ़ेंगे, स्पेसिफिक कैरेक्टर। देखो ऐसे लक्षण जिसके द्वारा सजीव और निर्जीव को निर्धारण किया जा सकता है, सजीवों का विशिष्ट लक्षण कहते हैं। और ये जो है कुछ कुछ सजीव में ही पाए जाते हैं, है कि नहीं। अब यहाँ पे मैंने आप लोग को पढ़ाया उपापचय, पर्यावरण के प्रति संवेदनशील चेतना, कोशिकीय संगठन और जीव द्रव्य, इन तीनों को जो है, चारों को जो है, चार पॉइंट्स आप लोग को पढ़ाएंगे, ठीक है। तो अच्छी तरह से आप लोग को जो है समझ में आ जाएगा। ओके, तो चलो शुरू कर लेते हैं।
चलो, ये है उपापचय उपापचय, ठीक है। सजीवों के शरीर के भीतर होने वाले सभी जैविक रासायनिक क्रिया को क्या कहते हैं? उपापचय कहते हैं। सजीवों के अंदर, हमारे शरीर के अंदर भी जो जैविक क्रियाएं होती है, होता है ना हमारे शरीर के अंदर जैविक रासायनिक क्रिया, ठीक है, जैविक रासायनिक क्रिया जो होता है वो क्या कहलाता है? उपापचय कहलाता है, ठीक है। आगे आते हैं हम लोग। उपापचय जो है एक हो, दो भाग में बढ़ जाता है, उपचय में और अपचय में, एक उपचय में और एक अपचय में। तो ये जो होता है जैसे कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया, प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया, जैसे प्रकाश संश्लेषण, इसमें क्या होता है, एक से एक एक दो हो जाता है, लेकिन विघटन अभिक्रिया में क्या हो जाता है, ये खुद टूट के दो हो जाता है, यहाँ पे दो से जो है एक हो जाता है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया पढ़ाएंगे तो उसमें समझ में आ ही जाएगा, टेंशन मत लीजिए, इस अध्याय में है ही। एक एक जो है दो हो जाता है, लेकिन दो जो है यहाँ पे एक, दो जो है टूट के एक एक भाग में बढ़ जाता है, तो उसको कहा जाता है विघटनकारी अभिक्रिया। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आ, ये जो देख रहे हैं आप लोग, ये दूसरा जो आप लोग का था पर्यावरण के प्रति संवेदनशीलता की चेतना, जिसमें मैंने वही जो आप लोग को छह नंबर में सजीव का गुण जो पढ़ाया था, फील मतलब महसूस। अगर पूछे मनुष्य के, मनुष्य के संवेदनशील अंग कौन से है, या मनुष्य में पांच संवेदी, ठीक है, स, आ, सर्वेदी अंग कौन कौन से हैं, तो याद रखिएगा आंख, आंखा लिखा हुआ, आंख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, इनके बारे में हमने चर्चा कर ही लिया था, तो यहाँ पे चर्चा करने की कोई जरूरत नहीं ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। कोशिका संगठन, इनके बारे में समझ लीजिए। कोशिका जीवन की आधार, आधारभूत इकाई है, ठीक है। सभी जीवित जीव कोशिकाओं के बने होते हैं, जितने भी दुनिया में जो भी जीव है ना, उसके अंदर कोशिका, वो जो है कोशिका से ही बना होता है, ठीक है। एक कोशिकीय जीवधारी स्वतंत्र रूप से जीवन के सभी आवश्यक कार्य करने में क्या होते हैं, सक्षम होता है। एक कोशिकीय जीव जैसे हो गया आपका अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, ये एक कोशिकीय जीव है। तो बच्चा अगर पूछे एक कोशीय, एक कोशिकीय जीव बताओ, तो याद रखना अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, ठीक है। तो जीव द्रव आप आप लोग को समझाते हैं। जीव द्रव सजीवों के जीवन की आधारित तरल पदार्थ अर्थात जीव द्रव पर जीव द्रव्य उपस्थित सजीवों का विशिष्ट गुण है। जो जो ये जो जीव द्रव होते हैं कोशिका झिल्ली और केंद्रक झिल्ली के अंदर पाए जाते हैं। पाए जाने वाला अर्ध तरल द्रव को कोशिका द्रव कहते हैं। लेकिन मुझे लग रहा है यहाँ पे नाइन्टी हाँ 85 परसेंट बच्चों को जो है ये चीज़ें नहीं समझ में आया होगा, ये चीज़ें, ठीक है। तो अब कहेंगे क्या सर, जीव द्रव सजीव के जीवन की आधार, आधारित तरल पदार्थ एवं जीव द्रव की उपस्थिति सजीवों में, सजीवों के एक विशिष्ट गुण में आते हैं, ठीक है। ये सभी सजीव में नहीं होते, लेकिन कुछ कुछ सजीव में होते हैं, ठीक है। अब रहे तो ये जो जीव द्रव होते हैं कहाँ होते हैं? कोशिका झिल्ली और केंद्रक झिल्ली के अंदर जो है ये अंदर पाए जाने वाला अर्ध तरल द्रव को कोशिका द्रव कहते हैं, ठीक है। अब ये जो कोशिका झिल्ली और केंद्रक झिल्ली है, समझिएगा, कोशिका कोशिका झिल्ली और केंद्रक झिल्ली, केंद्रक झिल्ली, केंद्रक झिल्ली, ये दोनों के अंदर पाए जाने वाला क्या है? अर्ध तरल पदार्थ या अर्ध तरल द्रव लिख दीजिए, द्रव, उसी को क्या बोला जाता है? कोशिका या सॉरी जीव द्रव बोला जाता है। क्या बोला जाता है? जीव द्रव। ओके, चलो अब कुछ कुछ चीजें जो है इसका आगे पॉइंट्स दिया हुआ है, तो उनके जब पढ़ेंगे वहां पे तो आपको समझा देंगे अच्छी तरह से, जिन बच्चों को नहीं समझ में आया, हालांकि नहीं के बराबर ही ये चीज़ें समझ में आया होगा, लेकिन आगे हम आपको समझा देंगे जब कोशिका पढ़ाएंगे तो। ओके, निर्जीव की बात करें तो बच्चा निर्जीव तो आपने बचपन में ही पढ़ा था, है कि नहीं जी? बचपन में निर्जीव पढ़ लिए थे ना, कहीं कोई दिक्कत हुआ था निर्जीव पढ़ने में? अरे भैया ये क्या है? निर्जीव है। ये क्या है? निर्जीव है, ठीक है। तो निर्जीव आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले वे सभी चीजें जिनमें जीवन नहीं पाया जाता है, जिनमें जीवन उपयोगी आवश्यक आवश्यक क्रियाएं जैसे शोषण, प्रजनन, भोजन, बुद्धि, बुद्धि नहीं होता है, वे सभी निर्जीव होते हैं। जी, निर्जीव को हम दो भाग में बांट सकते हैं, एक प्राकृतिक, जिस प्राकृतिक और एक कौन सा, एक मानव निर्मित, ठीक है। निर्जीव जो है दो प्रकार के होते हैं, निर्जीव जो है दो प्रकार के होते हैं, एक प्राकृतिक, प्राकृतिक निर्जीव, निर्जीव और दूसरा जो है आपका मानव जनित निर्जीव, मानव जनित निर्जीव। अब कहेंगे सर प्राकृतिक, जो प्राकृतिक रूप से, ठीक है, जो प्राकृतिक रूप से निर्जीव है, प्राकृतिक रूप से जो निर्जीव है, जिसे मानव ने बनाया, मानव निर्मित निर्जीव जिसे मानव द्वारा, मानव द्वारा बनाया गया, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखो, अरे भाई यहाँ तो अच्छा यहाँ था ही। इसके अंदर वे सारी निर्जीव चीजें आती है प्राकृतिक द्वारा निर्मित है, जैसे पर्वत हो गया, प्राकृतिक का दिया हुआ है, आकाश हो गया, ये भी निर्जीव, तारे ग्रह हो गया निर्जीव, सूर्य हो गया निर्जीव, हवा हो गया निर्जीव, आग हो गया निर्जीव, पत्थर हो गया निर्जीव, पानी हो गया निर्जीव, ये सब क्या हो गया? ये सब क्या हो गया? प्राकृतिक निर्जीव। क्या हो गया? प्राकृतिक निर्जीव। ये सब क्या हो गया? प्राकृतिक निर्जीव हो गया। ओके, आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं। मानव जनित निर्मित, सॉरी मानव जनित निर्जीव, उसको उसी को बोला जाता है मानव निर्मित या कृत्रिम। कृत्रिम का इंग्लिश होता है आर्टिफिशियल। इसके अंदर वे सभी वस्तुएं आती हैं जिनका निर्माण मानव द्वारा किया जाता है, जैसे कि हो गया टेबल, कुर्सी, कंप्यूटर, मोबाइल, कार, रोबोट, ये सब क्या हो गया? मानव जनित निर्जीव। ओके, तो भाई अब आप लोग का दो पार्ट मैंने कंप्लीट कर दिया। कौन कौन सा? देखो, आ, सजीव, सजीव और इधर लिख लेते हैं निर्जीव, निर्जीव। अगर सजीव, आ, सजीव का जो है, सजीव को, सजीव का दो लक्षण होता है, कौन कौन सा? एक लक्षण हो गया सामान्य लक्षण, सामान्य लक्षण, दूसरा हो गया विशिष्ट लक्षण, ठीक है। दूसरा कौन सा हो गया? विशिष्ट लक्षण। लक्षण। अगर सामान्य लक्षण में पूछे तो क्या आप लोग को याद होना रहना चाहिए? वृद्धि, शोषण, चलन, चलन, चौथा प्रजनन, प्रजनन या जनन। और भी बहुत सारा लिखा ही दिए थे आप लोग को। इधर आपका हो गया उपापचय, दूसरा आपको बता दिए थे फील संवेदनशीलता, या तो यहाँ पे मैंने आप लोग को बताया था पर्यावरण संवेदनशीलता, ठीक है, पर्यावरण संवेदनशीलता चेतना। याद रखने के लिए इतना बता रहे हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। पर्यावरण संवेदनशीलता चेतना, कम से कम ये दो गुण याद रखिएगा और इसका ये दो गुण याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने आप लोग को अभी ही बताया निर्जीव जो है दो प्रकार के होते हैं, निर्जीव दो प्रकार के होते हैं, एक तो हो गया आपका प्राकृतिक निर्जीव, प्राकृतिक, और दूसरा हो गया मानव जनित, मानव जनित, ठीक है। अब यहाँ पे इसलिए याद हो जाएगा आप लोग को, पहाड़, पहाड़ भी बोलते हैं कुछ कुछ जगह, पानी, आकाश, आकाश, सूर्य, इधर क्या हो गया, इधर देखो तो टेबल, टेबल, कुर्सी, <clears throat> कुर्सी, कुर्सी, पे, कलम, रोबोट, रोबोट, ये सब चीज़ क्या हो गया, मानव जनित। हालांकि इन्हीं सभी चीज़ों पे हम लोग बात करते आए हैं। और आप लोग को मैंने बताया वैसा सजीव जो प्रजनन नहीं करता है, वैसा सजीव जो प्रजनन नहीं करता है, जिसके बारे में मैंने आप लोग को बताया था स्वयं सेवक मधुमक्खी, सेवक मधुमक्खी याद रखेंगे, सॉरी स्वयं सेवक बोल दिए, कार्यकर्ता मधुमक्खी जिसको बोलते हैं, अ, कार्यकर्ता, कार्यकर्ता मधुमक्खी, मक्खी, ठीक है। दूसरा मैंने आप लोग को उदाहरण जो बताया था वो बताया था खच्चर का, खच्चर का। तीसरा जो मैंने आप लोग को बताया था मानव में किन्नर का बताया था, किसका? किन्नर का। ये जो है सजीव होते हुए भी, सजीव होते हुए भी प्रजनन नहीं कर सकता है, प्रजनन नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये सभी चीजों पे हमने बात कर लिया है। ओके, आई होप आप लोग विशिष्ट लक्षण को ज़्यादातर याद रखें, ठीक है, क्योंकि परीक्षा वगैरह में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। पर्यावरण, कोशिकीय संगठन, जीव द्रव्य, ये दोनों नहीं लिखाए थे, हालांकि ये दोनों ज़्यादा मेटाबायोलॉजी, मेटाबायोलॉजी और आ, ये क्या हो गया आपका विशिष्ट लक्षण जो हो जाता है, ये याद रखिएगा विशिष्ट लक्षण में। आगे हम लोग बढ़े, आ जाओ भाई। हाँ हाँ, चलो अब हम लोग जीवों में विविधता समझते हैं, ठीक है। एकदम शुद्ध हिंदी में आप लोग को पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अंग्रेजी इंग्लिश वाले जो छात्र हैं यहाँ पे है नहीं, इसलिए इंग्लिश पढ़ाना सही नहीं है। ओके चलो भाई, एक चार्ज है, चलते हैं, देखते हैं कब तक चलती है नहीं चलती है, देख लेंगे। jeev jagat में असंख्य प्रकार के जीवों की उपस्थिति जैव विविधता कहलाता है। हमारे दुनिया में जो है असंख्य मतलब जिसकी गिनती नहीं कर सकते उतनी जीव है, है कि नहीं, उतने जीव हैं। अगर बात करें वैज्ञानिकों ने अब तक 17 से 18 लाख जीवों का क्या लगा लिया, पता लगा लिया और उसका जो है नामकरण कर दिया गया। इसमें से लगभग जो 12 लाख जाति है, 12 लाख जाति जो है वो जंतुओं का है तथा 5 लाख जो जाति है, 5 लाख जो है पादप मतलब पौधों का है, ठीक है। इनमें से कीटों की संख्या की अगर मैं बात करूं, जंतुओं और पादपों, ठीक है, दोनों को मिलाकर, ठीक है, दोनों को मिलाकर उससे अधिक है कौन, कीट। ओ यार, ठीक है, याद रखना। यहां पर हम लिख देते हैं ये पॉइंट करके, जंतुओं व पादपों, पादपों समझते हैं ना, पेड़ पौधा, ठीक है, से अधिक दोनों को जोड़ने मिलाकर, सॉरी मिलाकर कीट की संख्या है। ओके, ये चीज़ समझ में आ गया आप लोग, कहीं कोई दिक्कत नहीं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब आता है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है, जीवधारियों का, जीवधारियों का वर्गीकरण। तो वही यहाँ पे आपको मैंने क्या समझाया, आ, अरे यार हाँ, जीवों में विविधता, जीवों में विविधता का मतलब हो गया जीवों का विभिन्न प्रकार। हालांकि वैज्ञानिकों ने अभी सत्रह से अठारह लाख जीवों को जो है पता लगाया और उसका नामकरण भी कर दिया। उनमें से कुछ बारह लाख जो था जंतु था और पाँच लाख जो था पादप था, मतलब पौधे थे। और ये दोनों को जोड़ने के बाद उसके अधिक संख्या में क्या है, उससे अधिक संख्या में क्या है, कीट है। तो ये जीवों में विविधता तो आपने थोड़ी समझ ही गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब आता है कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन मतलब जीवधारियों का जो है वर्गीकरण करना, मतलब बंटवारा किया गया। किस प्रकार से, विश्व में मिलने वाले जीवों की संख्या ही नहीं, आकृति, आकार, भार आदि सभी इतनी अधिक विविधता मिलती है कि वे सामान्य रूप से उसको याद रखना संभव नहीं है, ठीक है, संभव नहीं है। तो देखो दुनिया में बहुत प्रकार के जीव पाए जाते हैं कि नहीं, बहुत प्रकार के जो है जीव पाए जाते हैं। ओके, बहुत प्रकार के जो है जीव पाए जाते हैं, तो उसको जो है बांट दिया गया। ओके, बैटरी लेकर आइएगा तो हम्म, तो उनको बांटना मुश्किल है, उनका नाम याद रखना मुश्किल है। तो क्या किया, जाति बांट दिया गया, ठीक है। अब जाति देखो, नॉर्मल से अगर हम उदाहरण देके आपको समझाएं, थोड़ा हम माइक का जो है बैटरी बदल लेते हैं ना, पत, कब पता इसका कब गायब हो जाएगा नहीं हो जाएगा, इसलिए अभी ही बदल लेते हैं। चलो वेट कीजिएगा भाग। हेलो हेलो हेलो, चलो भाई आवाज जा रहा है ना, सुनाई पड़ रहा है? चलो तो भाई क्या करना है, सभी जीव को बांट दिया। अब देखो दुनिया में मनुष्य थे, काला गोरा नाटा लंबा सब तरह प्रकार के मनुष्य थे, तो क्या कर दिया, इसको दो तीन भाग में विभाजित कर दिया। को बोलो कैसे, तो ऐसे तो दुनिया में दो ही जीव हैं माना जाता है, एक नर और एक मादा, ठीक है। लेकिन मनुष्य को क्या किया, दो भाग में बांट दिया गया, एक नर और मादा, ठीक है, लड़का और लड़की को अलग अलग भाग में बांट दिया। उसी तरह से जो जीवधारी है उनको भी जो है क्लासिफिकेशन का मतलब हो गया वर्गीकरण, ठीक है, क्लासिफिकेशन का मतलब हुआ वर्गीकरण, बांटना। अगर मैं बात करूं विश्व में, यहां पे देखो एक एक पॉइंट को समझते चलो आप लोग, कह रहे विश्व में विश्व में मिलने वाली जीवों की संख्या ही नहीं, उनकी आकृति, आकार, भार आदि सभी इतने अधिक विविधता से मिलती है। अलग अलग टाइप का मिलता है, किसी का वेट अधिक है, किसी का आकृति अलग है, तो किसी का भार अलग है। इतने विविधता प्रकार की मिलती है कि सामान्य रूप से उसको याद रखना संभव नहीं है। इसलिए अध्य इसलिए अध्ययन की सुविधा के लिए कुछ लक्षणों पर आधारित संवेगों और समूह में जीवों का वर्गीकृत कर दिया गया। अब देखो, सबके आकार पे करेगा, आकृति पे करेगा, इतना जीव मिला कि सबका अलग अलग था, तो इस पे नहीं हो पाया। इसके अध्ययन के लिए, सुविधा के लिए कुछ लक्षणों पर आ, कुछ लक्षणों पर आधारित संवेगों समूह में जीवों का वर्गीकृत करते हैं। इन संवेगों को क्या बोला जाता है? इन संवर्गों को संवर्गों को क्या बोला जाता है? टेक्सा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? टेक्सा कहते हैं। पौधों, जंतुओं, बैक्टीरिया आदि अलग अलग कैटेगरीज या टेक्सा में टेक्सा में रखा गया, ठीक है। जो पौधा है उसको अलग रखा गया, जो बैक्टीरिया टाइप का है उसको अलग रखा गया और सबका अलग अलग बना दिया, अलग अलग टेक्सा में रख दिया। आगे और भी चीजें हम लोग समझेंगे। नए नए जीवों की पहचान, सही वैज्ञानिक नाम देना और समानताओं और असमानताओं के आधार पर उन्हें विभिन्न समूह या वर्गों में रखने का वर, रखने को वर्गीकरण कहते हैं। नए जीव को पहचानना और पहचानना और उनका सही वैज्ञानिक नाम देना, समानता, समान क्या है और उसमें असमानता क्या है, उनके आधार पर उन्हें विभिन्न समूह या वर्गों में रखने को वर्गीकरण कहते हैं, क्लासिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। जीवों के नामकरण, वर्गीकरण, इनके मूल सिद्धांत का अध्ययन को वर्गीकरण विज्ञान या वर्गिक कहते हैं, वर्गीकरण विज्ञान कहते हैं या वर्गिक कहते हैं। अब देखो भाई, जीवों का भी दो नाम होता है, जीवों का भी दो नाम होता है, जैसे मनुष्य का भी नाम रहता है कि नहीं। स्कूल स्कूल में पढ़ते हैं तो जो काला होगा वो कलिया, कालिया बोल देता है, दोस्त वगैरह प्यार से बोलता है कालिया, जेकर नाक चिपा है, नकचिप्पा बोल देता है ना। तो ऐसे ऐसे बात बोलते रहते हैं। उसी प्रकार से देखा जाती है तो हम लोग रख देते हैं दूसरे का नाम, बट जानवरों में क्या होता है कि उसका एक वैज्ञानिक नाम होता है, ठीक है, और एक रियल नाम होता है। तो देखो सबको अलग अलग करने के लिए चीजें किया गया। वर्गीकरण का जो महत्व है, इंपॉर्टेंस ऑफ क्लासिफिकेशन, तो किसी वर्ग के किसी वर्ग के एक जंतु का अध्ययन करके उस वर्ग के अन्य जंतुओं के सामान्य गुणों को पता लग, पता लग जाता है। जैसे कि फ्रॉग का अध्ययन करने से <clears throat> एम्फीबिया वर्ग के जंतुओं का सामान्य लक्षण का ज्ञान हो जाता है। जो फ्रॉग मतलब समझते हैं, मेढक, कहीं कहीं इसको बेंगवा बोला जाता है, बहुत सारा इसका नाम है, अपना लोग अलग अलग ही नाम रख चुके हैं। जैसे कि फ्रॉग की अगर मैं बात करूं, फ्रॉग के जैसे दे, देखो बिल्ली जो है, बिल्ली बाघ जैसन है, बाघ के प्रजाति में उसको रखा गया है कि नहीं बिल्ली को। तो देखो यहाँ पे जो है अगर फ्रॉग का अध्ययन करने से एम्फीबिया, ठीक है, एम्फीबिया वर्ग के सामान्य जंतुओं और लक्षणों का ज्ञान होता है। अब ये एम्फीबिया क्या है इसके बारे में हम थोड़ा सा आगे एक पेज लेके चलते हैं, आपको समझाते हैं। एम्फीबिया फ्रॉग के तरह ही उनके दो पैर होते हैं, ठीक है, ये देखो आगे ये दो पैर होता है इनका, ठीक है, ये हाथ होता है, ठीक है। और मैंने आप लोग को फ्रॉग का प्रजनन भी पढ़ाया है, फ्रॉग में कैसे प्रजनन होता है, मेढक में प्रजनन कैसे होता है, वो भी पढ़ा रखे हैं, सर्च कर लेना आ जाएगा video. ओके, तो देखो ये जो है एम्फीबी एम्फीबिया जो है ये ये सभी चीज को रखा गया है, किसके, एक फ्रॉग मतलब मेढक के, मेढक के प्रजाति में, ठीक है, प्रजाति में इस सब को रखा गया फ्रॉग के में, dart frog, tree frog, moss frog, और क्या क्या है भाई, मंकी फ्रॉग, फ्लाइंग फ्रॉग, ठीक है, और ये है टोड, ये है टोड। इस सभी को मतलब मेढक का अध्ययन करने से <clears throat> मेढक का मतलब फ्रॉग का अध्ययन करने से एम्फीबिया वर्ग के जंतुओं का सामान्य लक्षण का ज्ञान होता है, ठीक है। तो इसको एक प्रजाति में बना कर रख दिया कि भाई उसी का प्रजाति है, उसका अध्ययन हो गया। अगर विभिन्न विभिन्न वर्गों के जटिलता के आधार पर विकास कर में रखा जा सकता है। कुछ ऐसे जंतु भी हैं जिसमें दो वर्ग के कुछ लक्षण पाए जाते हैं, ऐसे जंतु को संयोजी कड़ी कहते हैं। इनके अध्ययन से जंतु समूह का विकास क्रम का पता चलता है, इनके विकास क्रम का पता चलता है। मतलब कुछ ऐसे भी जंतु हैं जिसमें दो वर्गों का कुछ लक्षण होता है। बात समझ में आया? जैसे कि मैंने आप लोग को खच्चर के बारे में बताया, उसमें दो जंतुओं का लक्षण आएगा, ठीक है। वो पहले तो थकेगा नहीं दौड़ने में, और वो जितना वेट डाल दो वो चलते रहेगा, ठीक है। तो ये है कि कुछ ऐसे जंतु हैं जिसमें दो वर्गों के कुछ लक्षण पाए जाते हैं, ऐसे जंतुओं को संयोजी कड़ी कहते हैं। इनके अध्ययन से जंतु समूह के विकास क्रम का पता चलता है। ओके, <clears throat> आगे हम लोग बढ़ते हैं। उदाहरण के लिए अब हम लोग समझेंगे पेरीपेटस में एनिलिडा और अर्थोपोडा रंगों के आर्कियोटिप्सिस, ठीक है, आर्कियोप्टेप्सिस के जीवार जीवाराम में उदाहरण है, जैसे कि ये जीवाराम उधर गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, उदाहरण है श्री सिर्प, सरी सर्प व पक्षी वर्ग के लक्षण पाए जाते हैं। सरी सर्प में जो है, सर्प में श्री सरी सिर्प, इसको बोला जाता है सरीसृप व पक्षी वर्ग के लक्षण पाए जाते हैं। सरीसृप जो होते हैं उसमें पक्षी वर्ग के लक्षण पाए जाते हैं। अब देखो ये सरीसृप क्या होता है इसके बारे में यहाँ पे देख लो, ये देखो इसमें जो है, अच्छा ये ये जो है सरीसृप है, ये सरीसृप ये है, और ये जो है ऊपर में जो है आप लोग को दिखाए, हाँ चलो भाई कहाँ गया भाई, मैंने अभी आप लोग को फ्रॉग का बता ही दिया आप लोग को। फ्रॉग में एम्फीबिया वर्ग के जंतुओं का लक्षण होता है। और क्या था, एक और चीज़ था ना, चलो हटाओ नहीं मिल रहा अभी, आगे हम लोग बढ़ जाते हैं, ठीक है। एनिलिडा हो गया, अर्थोपोडा हो गया और ऑर्कियोपेटिसिस हो गया, उसका आ, में में जो है सरीसृप व पक्षी वर्ग के लक्षण पाए जाते हैं। वर्गीकरण के आधार पर विभिन्न संघों व वर्गों की उत्पत्ति मूल स्रोत का पता लगाया जा सकता है, जैसे पक्षी व स्तन्य स्तन्य वर्गों का विकास सरीसृप, ठीक है, वर्ग से हुआ है तथा अर्थो अर्थोपोडा संघ का विकास एनिलिडा, ठीक है, एनिलिडा से हुआ है, ठीक है। याद रखना, पक्षी व स्तन्य वर्गों के विकास सरीसृप वर्ग से हुआ है तथा अर्थोपोडा संघ का विकास एनिलिन एनिलिंडा से हुआ है। एनिलिंडा देख लीजिए, एनिलिंडा यही हुआ, ठीक है। अर्थोपोडा संघ का विकास जो है एनिलिंडा से हुआ था। ये है पेरीपेटस, ये क्या है, पेरीपेटस है, और ये हो गया एनिलिंडा, ये क्या हो गया, एनिलिंडा। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। ये जो मैं आप लोग को अभी पढ़ा रहा हूं ना, यहाँ पे वर्गीकरण का महत्व क्या क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ क्लासिफिकेशन, ये समझा रहे हैं। तो बहुत तरह तरह के जो जीव हैं जिसका मान लिया जाए, देख लिया इनमें ये गुण है तो उसके लक्षण में रख दिया जाता था, ठीक है, उस तरह के जीव में रख दिया जाता था। आगे हम लोग बढ़ते हैं। वर्गीकरण से विभिन्न आवास में रहने वाले जीवों में पाए जाने वाली औकारिक समानताओं और विभिन्नताओं के कारण को भी पता लगाया जाता है।
वर्गीकरण के विभिन्न आवास में, वर्गीकरण के विभिन्न आवास, उसका जीव जंतु जहाँ रहता है उनके आवास स्थान को बताया जाता है, ठीक है। वर्गीकरण के विभिन्न आवास में रहने वाले जीवों में पाए जाने वाले औकारिक समानताओं और विभिन्नताओं के कारण का भी पता चलता है। जैसे वेल स्तनधारी है, वेल जो मछली होता है बहुत बुद्धिमान मछली होता है, ये स्तनधारी होता है, ठीक है, लेकिन ये जो है जल में रहने के कारण मछलियों जैसी ये दिखता है। वेल, चमगादड़, शेर एक ही संघ के प्राणी है, पर अलग-अलग वातावरण में रहने के कारण ये बिल्कुल अलग नजर आते हैं। जैसे वेल हो गया, चमगादड़ हो गया, शेर हो गया, एक ही संघ का प्राणी है, इनके अंदर एक ही लक्षण है, लेकिन ये अलग-अलग वातावरण में रहने के कारण बिल्कुल ये अलग हो जाए, हो जाए, हो गया है, ओके। अब आता है जीवों का नामकरण, ठीक है, जीवों का नामकरण, नए खोजे गए जीवों को द्विनाम नामकरण पद्धति द्वारा वैज्ञानिक नाम देने का, देने को ही नामकरण कहते हैं। नए खोजे गए जीवों का द्विनाम नामकरण पद्धति द्वारा वैज्ञानिक नाम देने को नामकरण कहा जाता है। देखो कैसल्स, कैसेल्स लीनियस, ठीक है, कैसेल्स, ठीक है, कैसेल्स लीनियस नामक वैज्ञानिक ने जीवों को वैज्ञानिक नाम दिया और इसलिए द्विनाम नामकरण, द्विनाम नामकरण पद्धति की खोज किया, ठीक है। अब देखो द्विनाम पद्धति क्या है। <clears throat> Sweden, Sweden के वैज्ञानिक लिएनिस, लिएनियस, सॉरी, लिएनियस द्वारा जंतुओं के वैज्ञानिक रूप से नामकरण पद्धति को द्विनाम पद्धति कहते हैं, जिसके अनुसार प्रत्येक प्राणी के दो नाम होते हैं, एक वैज्ञानिक नाम, एक ऐसे बोलचाल वाला नाम, ठीक है। अब प्रथम जेनेरिक, <clears throat> प्रथम जेनेरिक नाम, जेने, जेनेरिक नेम कहलाता है, जो प्राणी को वंश, वंश को प्रदर्शित करता है। दूसरा उसकी जाति को या उसका स्पेसि-, स्पेसिफिक नाम, स्पेसिफिक नाम कहलाता है। अब यहाँ पे बातों को समझना आप लोग, द्विनाम पद्धति हम लोग पढ़ रहे हैं, एक एक चीज को यहाँ पे क-, ये कवर हो जाएगा तो आराम से आगे की चीजें समझ में आ जाएगा। स्वीडन के जो वैज्ञानिक था लीनियस द्वारा जंतुओं के वैज्ञानिक रूप से नामकरण पद्धति को, अ, द्विनाम पद्धति कहते हैं। आगे मैंने इससे पहले जो आप लोग को पढ़ाया कि <clears throat> नए खोजे गए जीवों के द्विनाम नामकरण पद्धति द्वारा वैज्ञानिक नाम देने को नामकरण कहते हैं, ठीक है। अ, और इसको जो है नामकरण जो दिया था, खोजा था इसका, स्वीडन के वैज्ञानिक लीनियस द्वारा जंतुओं के वैज्ञानिक रूप से नामकरण पद्धति द्विनाम पद्धति कहलाता है। इसके अनुसार प्रत्येक प्राणी के कितने नाम होते हैं? दो नाम होते हैं। अब यहाँ पे एक एक चीज को समझना, क्योंकि ये वाली चीजें ना ज्यादातर पूछे जाते हैं। प्रथम जेनेरिक नेम जो जेनरिक नेम कहलाता है, जो प्रथम नाम होता है वो जेनरिक नेम कहलाता है, जो प्राणी के वंश को प्रदर्शित करता है। प्राणी जो होते हैं उनके वंश को प्रदर्शित करता है, जो पहला नाम होता है। दूसरा उसकी जाति को प्रदर्शित करता है, ठीक है, यह उसका स्पेसिफिक स्पेसिफिक नाम होता है या कहलाता है। उदाहरण के लिए समझ लीजिए, बिल्ली का जो वैज्ञानिक नाम है, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस है, बिल्ली का वैज्ञानिक नाम फेलिस है, ठीक है। डोमेस्टिक्स, डोमेस्टिक्स इसमें फेलिस वंश का तथा डोमेस्टिक्स जाति का नाम है, ठीक है। इसमें अब देखो यहाँ पे जो है डोमेस्टिक्स, ये जो डोमेस्टिक्स है फेलिस, फेलिस डोमेस्टिक्स, याद रखिएगा, यहाँ ध्यान दीजिएगा आप लोग थोड़ा सा भाई मेरे। फेलिस डोमेस्टिक्स, इसमें फेलिस जो है क्या है, वंश का नाम है, बिल्ली का जो है वंश का नाम है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, इसलिए आप लोग को यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम हुआ होगा, इसलिए मैं लिख देता हूँ, बेहतर तरीके से समझ लीजिए। ओके आ जाओ। देखो बिल्ली लिख रहे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं लिख रहे हैं। बिल्ली का जो नाम है, बिल्ली का अगर मैं बात करूं वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक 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 नाम जो है, वैज्ञानिक नाम हो गया आपका हम्म फेलिस, ठीक है, फेलिस डो डेमोस्टिक्स, ठीक है, फेलिस डेमेस्टिक्स, ठीक है, डेमेस्टिक्स। ओके, तो ये जो फेलिस है, ये फेलिस जो है इसके वंश का नाम है, इसका वंश का नाम है। बिल्ली किस वंश से है? फेलिस वंश से है। और ये जो है डेमेस्टिक्स, ये जो है इसके जाति का नाम है। ये क्या है? इनके जाति का नाम है बिल्ली का। आगे और भी चीज हम आपको दिखा देंगे, देख लीजिए। द्विनाम पद्धति में आप लोग समझिए। मेढक जो है, मेढक जो है, मेढक का वंश का नाम है राणा वंश। क्या नाम है? राणा वंश। और जाति का नाम है ट्रिगिना, ठीक है, ट्रिगिना, याद रखिएगा ट्रिगिना। ओके, बिल्ली का फेलिस और डोमेस्टिक्स, इसका जाति का नाम हो गया डोमेस्टिक्स। चूहा, चूहा का जो है वंश का नाम है रेट्स, क्या नाम है? रेट्स, और उसके जाति का भी नाम है रेट्स, ठीक है। शेर का, शेर जो है, शेर और बिल्ली एक ही वंश में आता है, मैंने बताया था आप लोग को, शेर, फेलिस, और इसका जो जाति नाम है लियो नाम है, जिसका नाम क्या है? लियो। ओके, दिख रहा है ना, चलो भाई। और चीता, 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 चीता भी फेलिस, फेलिस वंश का होता है, लेकिन इसका नाम जो आता है ट्रिग्रस, ठीक है। यहाँ पे है ट्रिगिनो, यहाँ पे है ट्रिग्रिस, ठीक है, ट्रिग्रिस, ट्रिग्रिस ये, ओके। आगे आते हैं मनुष्य। मनुष्य का जो है वंश का नाम है होमो, क्या नाम है? Homo, H O M O, homo. और एक सेकेंड कॉल आ रहा है, हेलो, हाँ पढ़ा रहे हैं, चलो भाई। सेपियंस, ठीक है, सेपियंस जो है मनुष्य का जाति का नाम है, क्या है? अरे यार, सेपियंस जो है मनुष्य जाति, जाति का जो है जाति नाम है, ठीक है। वंश नाम होमो, याद रखना है। मनुष्य का जो है, मनुष्य के वंश का जो नाम है होमो है, और उनके जाति का नाम है सेपियंस। ओके, ये चीजें आप लोग याद रखिएगा, कहीं कोई दिक्कत और भी चीजें हम आपको बताएंगे। द्विनाम पद्धति के अंतर, द्विनाम पद्धति के अंतरराष्ट्रीय नियम क्या है? द्विनाम पद्धति के अंतरराष्ट्रीय नियम है कि सभी जंतुओं का नाम दो शब्द का होता है। पहला नाम वंश का, पहला नाम वंश का, दूसरा नाम जाति का। जैसे पेलिस डोमेस्टिक्स जो है किसका? बिल्ली का नाम है। पेलिस जो है क्या हो गया आपका, ये यहां पे मैंने बताया आप लोग को, पहला नाम फेल, सॉरी फेलिस जो है, फेलिस जो है बिल्ली के वंश का नाम है, और डोमेस्टिक्स जो है उसके जाति का नाम है। पहला नाम इसको क्या बोलेंगे अगर पूरा नाम पढ़ना होगा, Felis domestics, Felis domestics. Okay, यहां पे समझेंगे नाम का पहला शब्द वंश तथा दूसरा शब्द जाति को बताता है, ठीक है। सभी नाम जो है अंग्रेजी में होते हैं। वंश का नाम पहला अक्षर जो होगा कैपिटल होगा। वंश का नाम जब भी लिखेंगे पहला अक्षर क्या होना चाहिए? कैपिटल होना चाहिए। जाति का छोटा अक्षर में लिखना है, ठीक है, जाति को छोटा अक्षर में लिखना है। देखिए यहां पे लिखा हुआ है, ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, देखो ये जो है रैट्स ऐसे लिखना चाहिए, ये गलत दे रखा है, टाइपिंग मिस्टेक। बाकी सब ठीक है। अच्छा यहाँ पे हम यहाँ पे लिख दिए एच ओ करके, बाकी इसका जो भी होगा सब छोटे में होगा, ठीक है। ये ऐसे कर दो, ठीक। हाँ जाओ, चलो। जंतुओं का वैज्ञानिक नाम सदैव तिरछी अक्षर में लिखना चाहिए, ठीक है, लिखा होता है और तिरछी लाइन दी जाती है, तिरछी लिखना है, ठीक है। जैसे जो जंतु और का जो नाम लिखना है, जंतु का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो कैसा होता है, तिरछी लिखा होता है। जैसे हम ऐसे लिखते हैं तिरछा में, ये तिरछा हुआ, इसे भी और लोग तिरछा लिखते हैं उसमें, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। द्विनाम पद्धति अंतरराष्ट्रीय नियम क्या क्या था? सभी जंतुओं का नाम दो शब्द का होता है। नाम का पहला शब्द वंश का, दूसरा शब्द जाति का। सभी नाम अंग्रेजी में होते हैं। वंश का पहला अक्षर जो है कैपिटल तथा जाति का पहला अक्षर जो है स्मॉल, ठीक है। जंतुओं के वैज्ञानिक नाम जो होता है सदैव तिरछी में लिखा जाता है और तिरछी लाइन खींच दी जाती है, ओके। अब क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म मतलब जीवों का वर्गीकरण। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, जीवों का वर्गीकरण, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत जी नहीं ना, पूरा अध्याय हम लोग लपेट लेंगे आज, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। <clears throat> वर्गीकरण के जन्मदाता स्वीडन के प्रसिद्ध वैज्ञानिक <clears throat> कैरोलस लीनियस, ठीक है। वर्गीकरण के वर्गीकरण का जन्मदाता जन्मदाता जो था क्या था, कैरोलस, कैरोलस और लीनियस, लीनियस, ओके। <clears throat> उन्होंने अपनी पुस्तक, इसका जो एक पुस्तक था, इनका एक पुस्तक था, अपनी पुस्तक, पुस्तक का नाम था क्या, <clears throat> सिस्टेमा नेचुरी, ठीक है, सिस्टेमा नेचुरी, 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 नेचू, नेचुरी, R A I नेचुरी, ओके। याद रखिएगा, वर्गीकरण के जो जन्मदाता थे, वर्गीकरण के जो जन्मदाता थे कैरोलस लीनियस का पुस्तक था, क्या था, सिस्टेमा, ठीक है, सिस्टेमा नेचुरी, ठीक है, सिस्टेमा नेचुरी में जीवों का वैज्ञानिक तथा आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली का व्याख्या की और कैरोलस लीनियस को वर्गीकरण विज्ञान का संस्थापक, ठीक है, वर्गीकरण विज्ञान का संस्थापक व पिता माना जाता है। ओके, कोई दिक्कत जी नहीं। अब देखो यूनिटी ऑफ क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण की इकाई, ठीक है। कैरोलस लीनियस ने जाति, जीन्स, कुल, गण, वर्ग, संघ नामक छह इकाई बनाया। ये जो है unity of unit of classification मतलब वर्गीकरण इकाई के तौर पे, ठीक है, इसको बांटा। उन्होंने समान दिखने वाले जंतुओं का जाति में रख दिया गया, समान दिखने वाले जंतुओं को जाति में रखा और समान गुण वाले सभी जातियों को एक जीनस में रखा। क्या किया? एक जीनस में रखा। समझिएगा फिर से आप, उन्होंने समान दिखने वाले जंतुओं को क्या किया? उन्होंने समान दिखने वाले जंतुओं को जाति में रखा और समान गुण वाले सभी जातियों को एक जीनस में रखा। संबंधित जीनस को मिलाकर कुल और समानता प्रदर्शित करने वाले सभी कुलों को एक गण में और गणों को मिलाकर वर्ग में तथा वर्गों का वर्गों में संघ में, वर्गों को संघ में रखा। ओके, तो <clears throat> ये सब जो है आपका कुल, जीनस, गण, ये सब आगे हम एक एक शब्द को करके बता देंगे, टेंशन नहीं लीजिए। यहाँ पे आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, क्या क्या होता है नहीं होता है, जीनस क्या होता है, जाति तो आप लोग जानते हैं, कुल मतलब फैमिली। अगर यहाँ आप देखो जाति समझ गए, जीन समझ गए, थोड़ा सा आप लोग को दिक्कत हुआ होगा, लेकिन आगे हम लिखे हैं समझा देंगे। कुल मतलब फैमिली हो गया, गण मतलब ऑर्डर हो गया, ठीक है, ऑर्डर, वर्ग मतलब क्लास और संघ, संघ तो ये चीज समझ ही गए होंगे। बाकी छह इकाई जो है सबको हम समझाएंगे, टेंशन मत लीजिए। फिलहाल जीवों के वर्गीकरण द्विजगत प्रणाली समझते हैं, two kingdom system of classification. आइए समझते हैं पॉइंट टू पॉइंट। अरस्तु द्वारा समस्त जीवों को दो समूह में, दो समूह जंतु जगत, जंतु जगत और पादप जगत में बांटा। अरस्तु क्या क्या, अरस्तु द्वारा बायोलॉजी के जो पिता हैं अरस्तु जो है वो क्या किए, समस्त जीव को दो समूह में बांटा, एक जंतु जगत एक पादप जगत। जितने भी दुनिया में जंतु है सबको जंतु जगत में रख दिया, पेड़ पौधा को पादप जगत में बांट दिया, ठीक है। जंतु जगत में बहुकोशिकीय जंतुओं को एक कोशिकीय प्रोटोजोआ में रख दिया, ठीक है। ये भोजन ग्रहण करते हैं तथा इनमें गमन के लिए किसी न किसी प्रकार का अंग अवश्य ही होता है। अन्य सभी जीवों को जैसे हरे पादप, मांस तथा बहुकोशिकीय समुद्री घास पात, मशरूम, लाइकेन, कवक, बैक्टीरिया, आदि को पादप जगत में रखा था। Two kingdom system of classification, okay. अब द्वि जगत वर्गीकरण की जो कमियां हुई, क्या क्या कमियां थी <clears throat> यहां आप समझते हैं। अरस्तु जो है सभी जीव को दो भाग में बांटा। कौन बांटा? अरस्तु। अरस्तु कौन कौन सा? एक जीव जगत, जीव जगत, एक पादप जगत। जगत। अब इसमें जो कमियां थी, द्विजगत वर्गीकरण की जो कमियां थी क्या क्या थी, इस वर्गीकरण में एक कोशक, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव एक साथ रखा गया। अब एक कोशिकीय जीव जो होता है क्या होता है, बहुकोशिकीय जीव क्या होता है, आगे हम आपको बता देंगे, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। इस वर्गीकरण में प्रोको प्रोकोरेरियोटिक, ठीक है, प्रोकेरे, देखो ये थोड़ा नाम अलग है, प्रोकेरियोटिक और यूकेरी यूकेरियोपोटिक, ठीक है, कोशिका वाले जीव को एक साथ रख दिया। अभी दोनों के बारे में भी हम अभी जस्ट चर्चा कर देते हैं, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। रखा गया। इस वर्गीकरण में प्रकाश संश्लेषण व अप्रकाश संश्लेषी जीव एक साथ रख दिया गया। इस वाले में हरे पादपों और कवकों को एक साथ रख दिया गया। ये सब कमियां थी। अब ये दोनों जो है इसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेंगे। किसके बारे में? इस दोनों के बारे में आगे यहाँ पे देखो पेज में लिख चुके हैं हम लोग, यहाँ पे देखो, यहाँ पे बता देंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लीजिएगा आप लोग। एक एक चीज़, जो जो चीज़ हम छोड़ रहे हैं ना, कि मतलब समझो कि आगे वो चीज़ के बारे में बढ़ाना ही है, तो फिर यहीं पे क्या है बताए। चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। जीवों का पांच जगत जगत वाला वर्गीकरण 1969 में हुआ था। जीवों के पांच जगत का जो है वर्गीकरण हुआ, five kingdom classification of organism organism, ठीक है। दो जगत वाले वर्गीकरण की कमियों को, दो जगत वाले वर्गीकरण का जो कौन किया था, अरस्तु जी ने किया था। कौन किया था? अरस्तु जी ने, ठीक है। कमियों को दूर करने के लिए जीवों को पांच जगत में वर्गीकरण कर दिया। कौन? पांच जगत में अब वर्गीकरण हो गया। अब देखो आर एच विहिटेकर, ठीक है, आर एच विहिटेकर ने कोशिका संरचना, कोशिका संगठन व पोषण आदि लक्षणों के आधार पर जीवों को निम्न पांच जगत में विभाजित कर दिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आर एच और क्या है? वे वी हिटे, ठीक है। चलो भाई, आर एच एच वी हिटेकर कार। चलिए, आर एच व्हिटेकर ये क्या किया? जीव जगत को पांच भागों में बांट दिया। अरस्तु क्या क्या था? अरस्तु क्या क्या था? जीव जगत को दो भाग में बांट दिया। कौन कौन था? एक जीव जगत, एक था जीव जगत, एक था जीव जगत, एक था पादप जगत, पादप जगत। ओके, तो जिसमें जीव को रख दिया, एक में पेड़ पौधे को रख दिया, और एक कोशिकीय दो कोशिकीय को एक ही साथ रख दिया गया था, ठीक है। ये जो है ये आर एच व्हिटेकर, इसने क्या किया, पांच भाग में बांट दिया। मनेरा, प्रोस्टिटा, ठीक है, प्रोस्टिटा, पादप या प्लांटी, जो पादप हो गया, पेड़ पौधा हो गया, कवक, और कवक को अलग रखा गया, जंतु को अलग रखा गया, मतलब मनेरा जो होता है छोटा छोटा चीज होता है। ये सूक्ष्म जीवी, सूक्ष्म जीवियों में सर्वाधिक संख्या में होते हैं, लगभग सभी स्थान पे पाए जाते हैं। मृत और मिट्टी में सतहों में प्रकार के जीवाणु देखे गए हैं। ये उष्ण जल के निर्झरों, मरुस्थल, बर्फ एवं गहरे समुद्र जैसे विषम एवं प्रतिकूल वास में स्थानों पर जहां दूसरे जीव कठिनता से जीवित रह पाते हैं वहां रहते हैं। कौन? मोनो, मोनेरा, ठीक है, मोनेरा। ओके, जहां पे दूसरे जीव का रहना संभव नहीं है वहां पे ये सब जीव रहते हैं। अब देखो कवक, कवक बताते, कवक एक प्रकार की जीव है जो अपना भोजन सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करता है। ये संसार के प्रारंभ से ही जगत में उपस्थित है और इनका सबसे बड़ा लाभ इनका संसार में अपमार्जक के रूप में किया जाता है। ओके, अब देखो कोशिका सेल के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, आगे है वो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे जो यहाँ पे मैंने आप लोग को छोड़ा था, ठीक है। यहाँ पे हाँ, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, इस तीनों के बारे में, दोनों के बारे में, ठीक है। चलो सेल, यह जीवों के संग, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई, जो सेल जो है जीवों के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है, ठीक है। और इसके जो खोज किया था रॉबर्ट हुक ने किया था, कोशिका विज्ञान के पिता भी कहे जाते हैं Robert Hooke. Types of cell, केंद्रक के जो संरचना के आधार पर सेल दो प्रकार के होते हैं, एक वही प्रियोटिक, वही जो मैंने आप लोग को बताया यहाँ पे, जिसके बारे में मैंने आप लोग को बोला बताया था, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, ठीक है। प्रोकोरियोट, प्रोको, प्रोके, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, इस तीनों दोनों के बारे में। जो सेल होता है दो प्रकार के होता है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, दोनों के बारे में हम अब यहाँ पे पढ़ाते हैं। <clears throat> प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका दोनों को एक साथ रख दिया था कौन? अरस्तु जी ने। क्या क्या था? अरस्तु जी ने दोनों को एक साथ रख दिया था। एक कोशिकीय होता है और एक कोशिकीय बहुकोशिकीय दोनों होता है। इसमें बैक्टीरिया और ओकर, ओकरी बैक्टीरिया और मोनोरा, मोनोरा जगत शामिल है। इसमें कवक, पादप, जंतु जगत शामिल है, ठीक है। और इसमें केंद्रक के स्थान पर, केंद्रक के स्थान पे नग्न डीएनए पाया जाता है, जिसे हम जीनो, जीनोमिक डीएनए भी कहते हैं, ठीक है। और इसमें जो है सु, सुविकसित केंद्रक पाया जाता है, सुविकसित केंद्रक। और इसमें सिंगल डीएनए होता है, इसमें डबल डीएनए होता है। तो ये जो है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को अरस्तु एक ही, एक ही में रख दिया था ना, एक ही जगह। आईओएस राय, राइबोसोम पाया जाता है और इसमें जो है <clears throat> तरह से क्या <coughs> दोनों प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं और राइबोसोम में प्रोटीन का सिंथेटिक्स होता है, इसलिए इसे प्रोटीन को फैक्ट्री भी कहते हैं। शोषण का क्रिया मिसोसोम में होता है और शोषण की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होता है इसमें, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जागृह भी कहा जाता है, याद रखिएगा आप लोग। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्रोमे क्रेमेटोफोर, ठीक है, क्रेमे, क्रे, क्रोमेटोफोर, मेटोफेर, देखो इसको क्रोमेटोफोर में होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्रोमेटोफोर में होती है, थोड़ा बड़ा, बड़ा है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पादप कोशिका को हरत ल, हरित लविक लवक, ठीक है, क्लोरोप्लांट, ठीक है, क्लोरोप्ला सॉरी क्लोरोप्लास्ट, लिखा दिखता नहीं यार, क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया क्रिया पादप कोशिका के हरित लवक मतलब क्लोरोप्लास्ट में होती है। और यहाँ पे देखिए गोल्गी बॉडी इंड्रो इंड्रोप्लाज्मिक और क्या है रेटिकुलम रेटिकुलम लवक तथा माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है, ठीक है। इंडोप्लाज्मिक ग्लोगी, ठीक है, ग्लोगी बॉडी बॉडी और इंडोप्लाज्मिक, ठीक है, इंडोप्लाज्मिक और रेटू सॉरी रेटिकुलम लवक माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित रहता है। इसमें गोल्गी बॉडी इंडोप्लाज्मिक और रेटिकुलम लवक व माइटोकॉन्ड्रिया होता है। इसमें लाइसोसोम प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये सब तो इसमें रहता ही है, साथ में माइटोकॉन्ड्रिया होता है और इसमें लाइसोसोम भी प्रेजेंट होता है। ओके, आइए अब हम थोड़ा यहाँ पे लाइसोसोम जो है इसको थोड़ा सा डिटेल से समझ लेते हैं। लाइसोसोम जो होता है, लाइसोसोम छोटी गोलाकार थैली जैसी संरचना होती है, जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, जिसमें एक झिल्ली संलग्न कई पाचक एंजाइम होता है। इसमें ये बाहरी पदार्थ और घिसे घिसे पटे कोशिका के पाचन में मदद करता है। वे बैक्टीरिया और वायरस से सुरक्षा प्रदान करता है। ये कोशिका को साफ रखने में मदद करता है। ये रहा आपका लाइसोसोम, ठीक है। इसमें जो है पाचक एंजाइम पाया जाता है, किसमें? लाइसोसोम में। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। लाइसोसोम ये हमारे शरीर के अंदर जो हानिकारक जीवाणु होते हैं उनको डाइजेस्ट, ठीक है, डाइजेस्ट डाइजेस्ट लाइसोसोम ये हमारे शरीर के अंदर जो हानिकारक जीवाणु होते हैं, हानिकारक जो हमारे शरीर के अंदर जो हानिकारक जीवाणु होते हैं उन्हें डाइजेस्ट कर लेता है। और लाइसोसोम के अंदर 24 तरह के डाइजेस्टिव एंजाइम पाए जाते हैं। <clears throat> एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम टू टाइप के होते हैं, ठीक है। यहाँ आप देखो स्मूथ ईआर और रफ ईआर, ठीक है। तो इसको दोनों के बारे में हम पढ़ लेते हैं। ये रहा आपका, ये जो पहला आप ये देख रहे हैं, ये रफ, ये वाला जो है, ये ये वाला भाग जो है रफ इंडोप्लास्ट <clears throat> प्लामिक, ये रहा रेटिकुलम और ये स्मूथ, ठीक है, ये वाला भाग जो है ये स्मूथ हो गया। तो आगे देख लीजिए यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, एंडोप्लाज्मिक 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 नहीं दिख रहा है ना, इंडोप्लाज्मिक, ये जो हो गया आपका ये वाला भाग इंडोप्लाज्मिक हो गया, और स्मूथ, ये तो रफ हो गया ना, हाँ रफ, ठीक है। और आपका ये जो है स्मूथ एंडोप्लास एंडोप्लाज्मिक, ये स्मूथ वाला हो गया भाग, ठीक है। तो देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, रफ एंडो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और smooth endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum में एक पॉर्क पॉक मार्क या किसी न किसी बाहरी सतह दिखाई देता है और इसका कारण यह है कि यह राइबोसोम से ढका होता है, जो कोशिका में हुई संरचना संरचनाएं प्रोटीन बनाती है, ठीक है। जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो जो है ये ढका होता है, ये किसी न किसी बाहरी सतह से दिखाई देता है, किसी न किसी बाहरी सतह से दिखाई देता है, ठीक है। ये वाला जो है रफ एंडोप्लाज्मिक, ये जो है बाहरी सतह से दिखाई देता है, ठीक है। और इसका यह कारण है कि राइब राइबोसोम से ढका होता है, जो कोशिका में हुई संरचनाएं प्रोटीन बनाती है। ओके, आगे जो आता है आपका smooth endo endoplasmic, smooth ER जिसको बोलते हैं, एक झिल्लीदार अंग है जो अधिकांश यूके यूकेरियोटिक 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 कोशिकाओं में पाया जाता है। इसके कार्य में शामिल है कोलेस्ट्रॉल और फास्फोलिपिड, ठीक है, फास्फोलिपिड सहित लिपिड का संश्लेषण स्टेरॉइड हार्मोन है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, दिख रहा है ये smooth endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, फिर से एक बार समझ लो। ये वाला जो मैंने भाग बताया था आप लोग को, ये वाला, ये वाला जो भाग दिख रहा है ना, ये वाला, यही है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक, ठीक है। देखो यहाँ पे भी दिखा दिए आपको, ये वाला जो भाग है, ये वाला यहाँ से खींच के लाए, ठीक है। और ये वाला जो है आप लोग का रफ हो गया, रफ इंडोप्लास प्लस हाँ मिक एम आई सी, और ये वाला हो गया सॉफ्ट वाला, ठीक है। ये जो होते हैं एक झिल्लीदार अंग होते हैं, ये जो है एक झिल्लीदार अंग होते हैं जो अधिकांश यूकेरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। इसके कार्य में शामिल कोलेस्ट्रॉल और फास्फोलिपिड सहित लिपिड का संश्लेषण स्टेरॉइड हार्मोन करता है। <coughs> अरे बाप, <coughs> अब हम लोग पढ़ लेंगे थोड़ा सा। अब हालांकि क्लास टेंथ में भी आपने देखा था प्रकाश संश्लेषण, इसमें ज़्यादा चर्चा नहीं है। सूर्य के प्रकाश में पौधे के हरे भागों में उपस्थित क्लोरोफिल, ठीक है, की सहायता से CO2 और H2O के संयोग से कार्बन कार्बोहाइड्रेट सॉरी कार्बोहाइड्रेट बनने की प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, ठीक है। अगर पूछे प्रकाश संश्लेषण किसको कहते हैं, फोटोसिंथेटिक्स किसको कहते हैं, सूर्य के प्रकाश में पौधों के हरे भाग में उपस्थित क्लोरोफिल, ठीक है, क्लोरोफिल की सहायता से CO2, carbon dioxide और H2O के संयोग से कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट बनने की प्रक्रिया या क्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। CO2, carbon dioxide, H2O, ये क्या हो गया आपका जल हो गया, ठीक है। और क्लोरोफिल जो होता है उपस्थित, उसमें क्या होता है, पौधे के हरे रंग का जो भाग होता है, पेड़ पौधा का जो रंग होता है, पत्तों का रंग जो हरा होता है, क्लोरो क्लोरोफिल के ही कारण हरा होता है। ओके, याद रखिए, खून का रंग हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है, पेड़ पौधों का रंग लाल होता है क्लोरोफिल के कारण, और मनुष्य का जो खून का जो रंग होता है हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। अब यहाँ पे देखो ये क्या है, C six H two O six, ये क्या बन गया, ये क्या बन गया, C six H twelve O six, ये ग्लूकोज, और ये हो गया आपका एच टू ओ जल, ठीक है, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन जो छोड़ती है। ओके, पेड़ पौधों में भोजन बनाने की क्रिया को ही प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। पेड़ पौधों में कार्बोहाइड्रेट, ये ये हो गया कार्बोहाइड्रेट बनने की प्रक्रिया, और यहाँ पे H2 जल भी हो गया और ऑक्सीजन छोड़ देता है। ये चीज़ तो आपको पता ही है, ज़्यादा इसमें हम क्या बताएं। जो कुछ कुछ शब्द था उधर संघ, वो सब शब्द को अब हम लोग कर लेते हैं। देखो यहाँ पे है संघ, ऐसे गण जो आपस में समानता रखते हैं उन्हें एक संघ में रखा जाता है। जैसे केशेरुकी, केशेरुकी एक संघ है जिसमें उभयचर, मत्स्य और सरीसृप आते हैं। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे जो है आप लोग का क्लास, जो वर्ग था, समान गुण वाले गणों को एक ही वर्ग में रखा जाता है। उदाहरण के लिए स्तनधारियों में शेर, बिल्ली आदि को बंदर, गोरिल्ला के साथ में रखा जाता है। कुल मतलब फैमिली, एक ऐसा समूह जहां सभी समान वाले वाले वंशों में रखा जाता है, जैसे आलू, टमाटर, बैगन, कई गुण गुण समान मिलते हैं इनके, और इन्हें एक ही कुल सोलेनेसी में रखा जाता है। गण जो हो गया, गण ऐसे कुलों का समूह जिनमें कई गुण समान होते हैं, मांस भक्षी गण में जैसे कुत्ते, बिल्ली, शेर रखे जाते हैं, जबकि शेर व बिल्ली फिलोडी तथा कुत्ते कैनो, कैनिडी, ठीक है, बिल्ली जो है फीलेडी, फीलेडी, कुत्ता जो है आपका, कुत्ता जो है आपका कैनिड, कैनिडी, सॉरी कैनिडी के होते हैं। वंश की बात करें, वंश ऐसे जातियों का समूह जिनमें समान गुण होते हैं, इसका वर्गीकरण में बहुत महत्व है। द्विनाम पद्धति में बिना वंश के जाति को नाम नहीं दिया जा सकता है। उदाहरण के लिए मानव वंश को होमो में रखा गया, मानव वंश को होमो <clears throat> वंश में रखा गया। मैंने आप लोगों को बताया ही था ये सब चीज। अब आते हैं हम लोग हर्बेरियम। हर्बेरियम क्या होता है मेरे भाई? हर्बेरियम ऐसा समझ लो कि म्यूजियम के तरह पेड़ पौधे को सुरक्षित रखना, पेड़ पौधे के बारे में जानकारी रखना, जो पेड़ पौधे हैं उन्हीं सब चीज़ों को सुरक्षित परिरक्षित करके रखना और उनके बारे में जानकारी लिखना, ठीक है। देखो, पादप प्रदेशों का ऐसा संग्रह जिसमें पादपों को सुखाकर भली भांति दबाकर कागज की सीट पर, सीट पर अवलोकन योग्य रूप में परिरक्षित करके व्यवस्थित कर में रक्षित किया जाता है, हर्बेरियम कहलाता है। देख रहे हैं यहाँ पे दाब के रख दिया, फिर उसके बाद यहाँ पे इसके बारे में लिखेगा, ठीक है, और इस, इसके बारे में लिखा जाता है। तो एक बार और फिर से हम करना चाहेंगे यहाँ पे, हम्म, हर्बेरियम क्या होता है फिर से समझ लो, म्यूजियम ऑफ मतलब पेड़ ट्री, यही बोला जाए, पेड़ पादप का जो म्यूजियम होता है वही तरह से जिस प्रकार देखते हैं ना म्यूजियम में जाके। तो पादप प्रदेशों का एक ऐसा संग्रह जिसमें पादपों को सुखाकर भली भांति दबाकर कागजों की सीट पर अवलोकन योग्य रूप में परिरक्षित करके व्यवस्थित कर में संरक्षित किया जाता है, हर्बेरियम कहलाता है। हर्बेरियम की सीट पर एक लेबल लगा होता है जो यहाँ दिखा देते हैं आप लोग को। इस लेबल पर जो है उस पेड़ पौधा के बारे में, पौधों को एकत्र करने की तिथि, किस दिन एकत्रित किया, पौधों का स्थान का नाम, पौधों का वैज्ञानिक नाम, पौधों का कुल का नाम, संग्रहकर्ता का नाम, कौन लाया, स्थान का नाम जहां से पौधे लिया गया, विशेष बिंदु जो है उस लेबल पर लिखा रहता है। जैसे शर्ट लेते हैं, इस पे एक लेबल लगा होता है, ठीक है, इसका कॉटन है, हंड्रेड परसेंट कॉटन है, इसका दाम इतना है, यहाँ से आया है, इसका ब्रांड इतना है, तो उसी प्रकार से पेड़ पौधों का भी लिखा रहता है। ओके, तो हर्बेरियम समझ गए आप लोग। कुछ प्रमुख हर्बेरियम है, देख लो। बॉटनिकल गार्डन जो प्रसिद्ध है, बॉटनिकल गार्डन के जो इंग्लैंड में है, ठीक है। India, Indian botanical garden Howrah में है, ठीक है। नेशनल बोट Botanical research institute Lucknow जो इंडिया में ही है, सभी महाविद्यालय या विश्वविद्यालय में हर्बेरियम स्थित होता है। हर्बेरियम क्या होता है? पेड़ पौधे को सुखाकर, दबाकर, सुरक्षित करके रखा जाता है, संरक्षित करके रखा जाता है और उनके बारे में जो पॉइंट्स मैंने आप लोग को बताया ये सभी पॉइंट्स लिखे रहते हैं। ओके, आ जाओ। ये देख रहे हैं ना, ये हावड़ा वाला है, ठीक है, हावड़ा, हावड़ा, हावड़ा में जो है ये हर्बेरियम है, ठीक है। वहां पर आप लोग जाएंगे हावड़ा कभी तो देख लीजिएगा। बॉटनिकल याद रखिएगा, इंडियन बॉटनिकल गार्डन हावड़ा, यहाँ पे इस तरह का दृश्य बनाया गया, गजब लग रहा है देखने में भाई। आ जाओ, हर्बेरियम टेक्निक, नमूनों को एकत्रित करना, कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस, विभिन्न ऋतुओं में विभिन्न क्षेत्र से संपूर्ण पादप, विशेष रूप से पुष्प सहित को एकत्रित करना, ठीक है, पादपों को दबाना या सुखाना, ठीक है, pressing and drying of plants, अखबार के कागजों को फैलाकर और नियमित रूप से अखबार बदलकर पादपों को दबाकर रखना, ठीक है, अखबार बदलकर उसको फिर रोज नित्य रोज अखबार को बदला जाता है और उसे क्या दबाकर, ठीक है, दबाकर और सुखाकर अखबार के कागजों को फैलाकर नियमित रूप से अखबार जो है बदलकर पादपों को दबाकर रखना। ओके, नेक्स्ट आता है पादप हर्बेरियम सीट पर आरोपण, ठीक है, तो हर्बेरियम सीट पर पादपों को टेप, गोंद या सुई धागे से आरोपित किया जाता है। पादपों को कवक व कीट से बचाने के लिए जो पादप रहता है जिसे दाब के रखा जाता है संरक्षित, उसको कीट वगैरह से बचाने के लिए उस उनको मर्क्यूरिक क्लोराइड विलयन डाला जाता है उसके ऊपर, ताकि वो सुरक्षित रहे, गड़बड़ नहीं हो। नामांकन पर जो हर्बेरियम जो सीट होते हैं, हर्बेरियम सीट पर पादपों के आरोपण के बाद सीट के निचले कोने पर, सीट के निचले कोने पे, वहां देख लो, सीट के निचले कोने पे एक लेबल लगाया जाता है जिस पर पादप संबंधी जानकारी लिखी होती है। हर्बेरियम सीट्स का संग्रह, हर्बेरियम सीट्स का कि, सीट को किसी लकड़ी या स्टील के अलमारी में सुरक्षित रूप से रखा जाता है। अब आप लोग का जो ये रहा कुंजी अथवा चाबी जिसको कहते हैं, समझिएगा, ये आपका अंतिम रहा, ये जो है कुंजी अथवा चाबी, ये आप लोग का अंतिम रहा और इसके बाद ये क्लास जो है खत्म हो जाएगी।
<coughs> ओके, देखो इनका प्रयोग समानताओं समानताओं और असमानताओं पर आधारित होकर पौधों तथा प्राणियों की पहचान में किया जाता है। जैसे कोई जीव है, हम सबसे पहले उसका शरीर देखेंगे कि उनका शरीर जो है ड्राई है। ये कुंजी अथवा चाबी जो है असमानताओं पर आधारित होकर पौधों और प्राणियों की पहचान के लिए किया जाता है। अब हम लोग क्या देखेंगे, पहचान के लिए क्या करेंगे, उनका शरीर देखेंगे, ड्राई है या वेट। अगर ड्राई स्किन नहीं है तो हम मान सकते हैं कि वो स्क्वालुमेंट स्क्वामेडर स्क्वामेडर मैक्यूड सॉरी स्क्वामेक्यूडर। लेकिन अगर स्किन ड्राई है तो हम दूसरी विशेषता देखेंगे कि उसके शरीर पर बाल है या नहीं। अगर बाल नहीं है तो हम कहेंगे वो लिजार्ड है, ठीक है। तो ये जो कुंजी होती है, जो चाबी होती है, ये बायोलॉजिकल बायोलॉजी बायो बायोलॉजी में थोड़ा मेरा वर्ड थोड़ा फंस रहा है क्योंकि लगातार जो क्लास चल रही है इसलिए थोड़ा सा आप लोग इग्नोर करना इस चीज़ को, ठीक है। कुछ बच्चे कहते हैं बाद में कमेंट करते सर पढ़ने नहीं आ रहा, उससे कोई बात नहीं। जब आप डेढ़ घंटे से प्लस हो रहा है ना, एक घंटा चालीस मिनट प्लस हो रहा है, तो फिर इतने देर से बक बक कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो हो जाता है, नो टेंशन। ओके <coughs> तो चलो एक बार हम फिर से, नहीं तो पता नहीं क्या होगा। चलो भाई क्या है यहाँ पे देखते हैं। इसका प्रयोग समानताओं और असमानताओं पर आधारित होकर पौधों तथा प्राणियों की पहचान में किए जाते हैं। जैसे कोई जीव है तो हम सबसे पहले उसका शरीर देखेंगे कि उसका शरीर जो है ड्राई है, मतलब सूखा है, वेट है। अगर स्किन नहीं है तो हम मान सकते हैं कि वो स्क्वामेडर है। लेकिन अगर उसका स्किन ड्राई है, स्किन अगर ड्राई है, सूखा है, तो हम दूसरी विशेषता देखेंगे कि उसके शरीर पर बाल है कि नहीं है। अगर नहीं है, अगर बाल नहीं है तो हम कहेंगे कि लिजार्ड है। क्या है? लिजार्ड है। लेकिन अगर बाल है तो दूसरी विशेषता को हम लोग देखेंगे। ओके, तो इसका मतलब कुंजी दो विपरीत विकल्पों को चुनने चुनने को दिखाती है। विस्तृत वर्णन के को लिखने के लिए नियम पुस्तिका, मैनुअल ऑफ वह पुस्तक जिसमें किसी भी ऑर्गेनाइज के बारे में डिटेल से जानकारी होती है, मोनोग्राफ। ठीक है, देखो इसको इस, तो इसका मतलब यह है कि जो कुंजी होती है विपरीत विकल्प को चुनने चुनने को दिखाती है। विस्तृत वर्णन के लिखने के लिए नियम पुस्तक, मैनुअल वह पुस्तक जिसमें किसी भी ऑर्गेनाइज्म <clears throat> ऑर्गेनाइज्म, ऑर्गेनिजम्स के बारे में डिटेल्स में जानकारी होती है। मोनोग्राफ वह पुस्तक जिसमें एक विशेष पर जानकारी हो तथा सूत्री पत्र कैटलॉग अन्य माध्यम है जो फ्लोरा यह एक साधन है जिससे हम किसी पौधे का आवास, उसके लक्षणों को हम जान सकते हैं। फ्लोरा में सभी पौधों का विस्तृत वर्णन होता है। ओके, आई होप ये ज़्यादा कुछ था नहीं, आप लोग समझ गए होंगे। और यहाँ तक जो बच्चे video देखे हैं उनके बहुत बड़ा ये थैंक यू। और video कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट video लेके इसके बाद, लेकिन इससे पहले हम आप लोग को बता दें, अगर चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लेना मेरे भाई, और क्योंकि आगे आप लोग को एलेवेंथ का मैथ भी पढ़ना है तो Pankaj sir पढ़ा रहे हैं, एलेवेंथ ट्वेल्थ का मैथ पढ़ना है तो Pankaj sir पढ़ा रहे हैं, ठीक है। एलेवेंथ ट्वेल्थ का बायोलॉजी हम पढ़ा देंगे आप लोगों को, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक नए video को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।